नैना, प्रियल, कहाँ हो तुम दोनों? आज कॉलेज और ऑफिस से छुट्टी लेने का इरादा है क्या?
अरे नहीं मम्मी, छुट्टी ले हमारे दुश्मन। मुझे पढ़ाई और दीदी को प्रखर कभी छुट्टी लेने दे सकते हैं क्या?
ये कहकर नैना प्रियल को देखकर हंसने लगी।
<laughs> देख रही है मम्मी इसे, कॉलेज जाकर कितना मुंह चलने लगा है इसका।
सही कह रही हो प्रियल, मैं भी देख रही हूँ। और ये प्रखर क्या होता है? जीजा जी कहा करो, कुछ ही दिनों में प्रियल से शादी होने वाली है उसकी।
पहली बात, मैं शादी के बाद भी जीजा जी तो नहीं बोलने वाली, वरना वो बेचारे तो शर्म से पानी पानी हो जाएंगे। मैं जीजू बोलूंगी, और अभी शादी नहीं हुई है तो जीजू बोलकर उन्हें एम्बेरस क्यों ही करना। वैसे भी आजकल के लड़कों को ये सब सुनना पसंद नहीं है।
अरे पर
ठीक तो कह रही है, जब शादी हो जाएगी तब बुला लेगी जीजू। आपको क्या पता मैं उन्हें शादी के बाद क्या बुलाऊंगी।
मतलब?
मतलब कुछ नहीं। चलो जल्दी चलो, लेट हो रहा है।
ये कहकर नैना वहां से जाने लगी। अरे पर नाश्ता?
मैं कॉलेज में और दीदी ऑफिस में कुछ खा लेंगी।
ये कहकर नैना प्रियल का हाथ पकड़कर उसे घर के बाहर ले गई। प्रियल ने स्कूटी ड्राइव करी और नैना उसके पीछे बैठ गई और दोनों वहां से निकल गई। क्या करूं मैं इस लड़की का, कभी कभी तो मुझे डर लगता है इसका चुलबुलापन देखकर। भगवान करे इसे कोई ऐसा मिले जो हमेशा इसके चेहरे पर मुस्कुराहट बनाए रखे और स्वभाव के इस चुलबुलेपन को सर आंखों पर रखे। दूसरी तरफ प्रियल नैना को कॉलेज के बाहर छोड़कर ऑफिस के लिए निकल गई और नैना भी कॉलेज के अंदर चली गई। तभी कॉरिडोर में किसी ने उसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींचा और दीवार से लगा दिया। नैना एकदम से चौंक गई और अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली,
तुम पागल हो क्या रजत, डरा दिया मुझे। और अगर किसी प्रोफेसर ने देख लिया होता तो हमारी यहीं खड़े खड़े ऐसी की तैसी हो जाती।
नैना ने मुंह बनाते हुए कहा, जिसे सुनकर उसके सामने खड़ा एक बहुत हैंडसम सा लड़का जो लुक्स में नैना की खूबसूरती को पूरी टक्कर दे रहा था, वो बोला,
देख लेते तो देख लेते, मैं उनके सामने इजहार मोहब्बत कर देता। और वैसे भी मैं किसी से डरता नहीं हूँ।
रजत की बात सुनकर नैना ने अपनी आंखें चढ़ाई और बोली,
अच्छा तो ठीक है, मैं भी नहीं डरती। चलो एचओडी की केबिन में चलकर अपने प्यार का इजहार कर दो। वैसे भी मेरा सपना था कि कोई मुझे भी ऐसे फिल्मी अंदाज में प्रपोज करे। You know ना हाउ फिल्मी I am.
ये कहकर नैना रजत का हाथ पकड़कर ले जाने लगी, जिसे देखकर रजत अपना हाथ छुड़ाकर उसे रोकते हुए बोला,
अरे नैना कंट्रोल, तू तो सेंटी हो गई यार, मैं तो मजाक कर रहा था।
बस निकल गई सारी हवा, आइंदा ज्यादा हीरोपंती मत झाड़ना।
नैना रजत से बोली और फिर उसके थोड़ा करीब आ गई।
और अगर झाड़ना तो उसे पूरा भी करना।
ये कहकर नैना हंसते हुए वहां से चली गई।
हाय, ये लड़की तो मुझे पागल ही कर देगी।
ये कहकर रजत भी नैना के पीछे पीछे चला गया। दूसरी तरफ ऑफिस में प्रियल और प्रखर कैफेटेरिया में बैठकर कॉफी पी रहे थे।
प्रखर, आंटी अभी भी शादी से नाखुश है ना?
तुम ये सब मत सोचो प्रियल, मैं तुमसे प्यार करता हूँ और तुम मुझसे, क्या ये काफी नहीं है? रही बात माँ की, मैं जानता हूँ तुम्हारी अच्छाई एक ना एक दिन उनका दिल जरूर जीत लेगी।
प्रियल के चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आ गई। तभी वहाँ एक पियून आके बोला,
मैडम बॉस सिंघानिया प्रोजेक्ट की फाइल मंगा रहे हैं।
ठीक है, आप मेरे साथ चलिए, मैं देती हूँ आप।
ये कहकर प्रियल पियून के साथ चली गई और प्रखर उसे वहीं बैठकर देखता रहा।
उसके चेहरे पर थोड़ी चिंता की लकीरें साफ नजर आ रही थी।
मुझे जल्द से जल्द कोई ना कोई रास्ता निकालना ही होगा।
इसी उलझन में प्रखर का पूरा दिन ऑफिस में गुजर गया। शाम को जब वो अपने घर पहुंचा तो हॉल में एक स्टाइलिश सी साड़ी पहने प्रखर की मां नीता सोफे पर बैठकर मैगजीन पढ़ रही थी। प्रखर को आता देखकर वो बोली, अरे प्रखर, तुम आ गए? मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रही थी। तुम जल्दी से फ्रेश हो जाओ, मैं तुम्हारे लिए खाना लगाती हूँ। ये कहकर नीता वहाँ से जाने लगी। तभी प्रखर उन्हें रोकते हुए बोला,
एक मिनट माँ, मुझे आपसे कुछ बात करनी है।
तुमने प्रियल से रिश्ता तोड़ लिया, यही बताना चाहते हो ना तुम मुझे?
माँ, मैं आज तक समझ नहीं पाया कि आपको आखिर प्रियल से प्रॉब्लम क्या है। वो पढ़ी लिखी है, सुंदर है, अच्छे घर परिवार से है, तो फिर आप उसे नापसंद क्यों करती हैं?
गलत, मुझे प्रियल लड़की नापसंद नहीं है। It's just that कि मुझे वो तुम्हारे लिए पसंद नहीं है।
पर क्यों?
क्योंकि मैं जानती हूँ कि तुम प्रियल के साथ खुश नहीं रहोगे। तुम्हारे लिए प्रियल सही चॉइस नहीं है, बल्कि मेरी फ्रेंड की बेटी आयशा करेक्ट लाइफ पार्टनर है और वो तुम्हारी भी बचपन की दोस्त रही है। I am surprised कि तुम्हें उससे प्यार कैसे नहीं हुआ।
माँ, प्यार कोई जबरदस्ती करने की चीज नहीं है कि तुम्हें इससे नहीं बल्कि इससे प्यार कर लेना चाहिए था। प्यार बस हो जाता है, जैसे मुझे प्रियल से हो गया।
मैं मधु से वादा कर चुकी हूँ कि तुम्हारी शादी उसकी बेटी आयशा से ही होगी और तुम जानते हो कि मैं अपनी जुबान से कभी नहीं पलटती।
आपने मेरी जिंदगी का इतना अहम फैसला ले लिया और मुझसे एक बार पूछने की जरूरत भी नहीं समझी।
वाह बेटा, नौ महीने अपनी कोख में रखा, अपने खून पसीने से सींचा, तुम्हें इस काबिल बनाया कि तुम अपने पैरों पर खड़े हो सको और तुम्हारी जिंदगी का एक फैसला भी मुझे लेने का हक नहीं है।
माँ, ये कोई घर, शर्ट या नौकरी का फैसला नहीं है कि अगर नहीं सही हुआ तो बदल लेंगे, बल्कि मेरी जिंदगी का फैसला है। पूरी जिंदगी आप उसी के साथ गुजार सकते हैं जिसके साथ आप गुजारना चाहते हैं, जैसे कि मैं प्रियल के साथ। मैं आयशा के साथ कभी खुश नहीं रह पाऊंगा और न ही उसे रख पाऊंगा। वो सिर्फ मेरी दोस्त है।
देखो प्रखर, मैं मधु से वादा कर चुकी हूँ और वो मैं किसी भी कीमत पर तोड़ नहीं सकती। तुम्हारे कहने पर मैंने आज तक प्रियल के माता पिता के साथ अच्छा व्यवहार किया और उनसे कुछ भी नहीं कहा, क्योंकि तुमने मुझसे कहा था कि तुम इस मैटर को अपने तरीके से हैंडल करके प्रियल से रिश्ता तोड़ लो।
हाँ, कहा था, क्योंकि मुझे लगा था कि शायद आप प्रियल और उसके परिवार को समझ नहीं पाई हैं, इसलिए मना कर रही हैं। पर वक्त के साथ आपको उनकी अच्छाई दिख जाएगी और आप खुद ब खुद अपना फैसला बदल लेंगी। पर मुझे नहीं पता था कि आप तो कुछ और ही सोच कर बैठी हैं। एक बात मैं आपसे साफ साफ कह देना चाहता हूँ कि मैं अगर शादी करूंगा तो सिर्फ और सिर्फ प्रियल से करूंगा, पर अगर आपने मेरी बात नहीं मानी तो मैं जिंदगी भर शादी नहीं करूंगा।
ये कहकर प्रखर वहां से चला गया और नीता शौक में खड़ी होकर उसे देखती रह गई। यूं ही कुछ दिन बीत गए, पर ना तो प्रखर ने अपनी जिद छोड़ी और ना ही नीता ने, बल्कि प्रखर ने नीता को अपनी कसम दे दी कि वो प्रियल के पेरेंट्स से कुछ भी नहीं कहेंगी। इन बातों की वजह से वो काफी परेशान रहने लगी। उसे ऐसे देखकर प्रखर के पिता अनुज उसे अक्सर समझाने की कोशिश करते कि वो अपनी जिद छोड़ दे, पर नीता टस से मस नहीं होती। अगले दिन कॉलेज में नैना और रजत क्लास अटेंड कर रहे थे, तभी रजत का फोन बजा।
फोन रिंगिंग पर होने की वजह से पूरा क्लास डिस्टर्ब हो गया और सब उसे देखने लगे। उसने फोन देखा तो वो उसकी छोटी बहन रीना का था, जो उसी कॉलेज में पढ़ती थी। रजत ने तुरंत फोन डिस्कनेक्ट कर दिया और अपना फोन साइलेंट मोड पर डाल दिया और प्रोफेसर से सॉरी कहा। क्लास दोबारा से स्टार्ट हो गई।
फोन साइलेंट मोड पर डालने का ध्यान रखा करो। बाय the way, किसका फोन था?
रीना का।
रीना का नाम सुनते ही नैना हंसते हुए धीरे से बोली,
फिर कॉलेज में उससे किसी ने कुछ कह दिया होगा जिसकी कंप्लेंट करने के लिए तुम्हें फोन कर रही होगी।
रजत नैना की तरफ देखकर मुस्कुरा दिया और दोनों क्लास अटेंड करने लगे। क्लास ओवर होने के बाद रजत ने रीना को कॉल बैक किया।
क्या हुआ रीना, तुमने मुझे कॉल क्यों किया था?
जब किया था तब कॉल पिक क्यों नहीं किया?
अरे मेरी क्लास चल रही थी, क्लास के बीच में कैसे फोन रिसीव करता मैं? अभी बताओ क्या हुआ था?
तुम अभी इसी वक्त कैफेटेरिया में आ जाओ।
ये कहकर रीना ने रजत के जवाब का इंतजार किए बिना ही फोन डिस्कनेक्ट कर दिया। रजत के फोन रखते ही नैना बोली,
क्या हुआ?
कुछ नहीं, हमेशा की तरह चलो।
रजत ने नैना से कहा और उसके साथ कैफेटेरिया की तरफ चल दिया। कुछ ही देर में रजत और नैना कैफेटेरिया पहुंच गए, जहां रीना कुछ लड़कियों के साथ खड़ी थी। रजत को वहां देखकर रीना खुश हो गई, पर उसी के साथ खड़ी नैना को देखकर उसे कुछ खास खुशी नहीं हुई और वो खुद में बड़बड़ाती हुई बोली,
ये तो हर वक्त रजत के पीछे ही लगी रहती है।
पर फिर भी अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करके वो उन दोनों के पास आकर नैना से बोली,
हाय नैना। हाय रीना। रजत, मेरी एक हेल्प कर दो प्लीज। मुझे अनु से सोशियोलॉजी के नोट्स चाहिए हैं। अगर मैं उसे डायरेक्ट मांगूंगी तो वो मुझे नहीं देगी, क्योंकि वो मुझसे चिढ़ती है, पर वो तुम्हें काफी पसंद करती है। अगर तुम कहोगे तो वो मना नहीं कर पाएगी। प्लीज मेरे साथ चलकर उससे कह दो ना।
रीना ने रजत का हाथ पकड़ लिया।
ये सब क्या है रीना? वैसे मुझे एक बात बताओ, तुम्हारे नोट्स छूटे कैसे? क्योंकि घर से तो तुम रोज ही कॉलेज आती हो।
रजत की बात सुनकर रीना सकपका गई।
वो एक्चुअली हम लोगों का कल मूवी देखने का प्लान बन गया था, तो हम क्लास अटेंड नहीं कर पाए थे।
एक तो तुम क्लास बंक करके मूवी देखने जाती हो और उसके बाद तुम मुझसे इस तरह से किसी लड़की की फीलिंग्स का फायदा उठाकर उससे नोट्स मांगने के लिए कह रही हो। मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगा।
इतना भी क्यों भाव खा रहे हो? जरा से नोट्स मांगने के लिए तो कहा है, इसमें भाव खाने की कोई जरूरत नहीं है तुम्हें। सॉरी टू इंटरप्ट पर रीना, रजत सही कह रहा है। इस तरह से किसी की भी फीलिंग्स का सहारा लेकर अपना काम निकलवाना गलत है। तुम्हें बीच में पड़ने की कोई जरूरत नहीं है नैना, ये हम भाई बहन के बीच की बात है।
रीना की बात सुनकर नैना चुप हो गई, पर रजत को रीना का नैना से इस तरह से बात करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगा।
एक तो गलत काम करती हो और जब नैना तुम्हें सही बात समझा रही है तो तुम उससे बदतमीजी से बात कर रही हो।
रजत को नैना का इस तरह से पक्ष लेता देखकर रीना को बहुत गुस्सा आया और अपने दोस्तों के सामने उसे बहुत बेइज्जती भी महसूस हुई। रीना गुस्से में वहां से चली गई।
I am sorry रजत, मुझे तुम दोनों के बीच में नहीं बोलना चाहिए था। मेरी वजह से रीना को बुरा लगा।
नैना, तुम्हें माफी की कोई जरूरत नहीं है, तुमने कुछ गलत नहीं किया। रीना को उसकी गलती का रियलाइज कराना बहुत जरूरी है। अब तुम ये सब मत सोचो, थोड़ी देर में उसका मूड खुद ठीक हो जाएगा।
नैना ने हाँ में सिर हिलाया और दोनों कैफेटेरिया में चले गए। वहीं दूसरी तरफ शाम को रीना गुस्से में घर आई। उसे ऐसे गुस्से में देखकर नीता उसके पास आई और बोली, क्या हुआ रीना, तुम्हारा मूड इतना खराब क्यों है?
वो नैना अपने आप को समझती क्या है? वो होती कौन है मेरे और मेरे भाई के बीच में बोलने वाली?
हुआ क्या है? रीना ने नीता को कॉलेज में हुई सारी बात बताई।
पता नहीं इन दोनों बहनों ने मेरे भाइयों पर न जाने कौन सा जादू कर दिया है कि दोनों के दोनों उसके पीछे पीछे घूमते रहते हैं, एक ऑफिस में और दूसरा कॉलेज में। I just hate them.
ये कहकर रीना गुस्से में वहां से चली गई, पर नीता वहीं खड़े खड़े कुछ सोचने लगी। कुछ पल बाद उसके चेहरे पर एक मुस्कान आई जो बहुत कुछ कह रही थी। ये बात मेरे दिमाग में पहले क्यों नहीं आई? अब देखना आगे आगे होता है क्या। <laughs> ये कहकर नीता हंसने लगी। आखिर क्या चल रहा है नीता के दिमाग में और उसके मंसूबे किसकी जिंदगी पर अस्त्र डालने वाले हैं? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए Jo khayi Thi Kasam Wo Nibhayi Nahi कहानी का अगला भाग, सिर्फ अपने चैनल Love City पर। आपको हमारी नई कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। Thanks for watching. प्रखर अपने कमरे में बैठा हुआ लैपटॉप पर कुछ काम कर रहा था, तभी वहां नीता आ गई। प्रखर ने नीता को देखकर कोई जवाब नहीं दिया और दोबारा से लैपटॉप पर काम करने लगा। प्रखर के लिए अपनी ऐसी बेरुखी नीता को अच्छी नहीं लगी, पर फिर भी अपनी नाराजगी प्रखर पर जाहिर करे बिना नीता उसके बगल में आकर बैठ गई। नाराज हो?
नहीं।
मैं जानती हूँ कि तुम मुझसे नाराज हो और तुम्हारी ये नाराजगी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही है, इसलिए मैं तुमसे कुछ कहने आई हूँ। प्रखर ने उनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। मुझे तुम्हारा और प्रियल का रिश्ता मंजूर है। नीता की बात सुनकर प्रखर शौक हो गया और हैरानी से नीता की तरफ देखने लगा। उसे अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा था। मेरे लिए अगर इस दुनिया में सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट कोई है तो वो तुम हो। मैं हर कीमत पर तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ और अगर मेरे किसी फैसले से तुम ही खुश नहीं हो तो ऐसे फैसले का क्या फायदा। नीता की बात सुनकर प्रखर की खुशी का ठिकाना नहीं रहा और वो उसे गले लगाते हुए बोला,
थैंक यू माँ, आप बहुत अच्छी हैं। आई लव यू माँ।
आई लव यू टू बेटा। तुम प्रियल को इन्फॉर्म कर दो, हम लोग कल ही उसके घर चलकर शादी की बात करेंगे। प्रखर ने मुस्कुराते हुए हाँ में सिर हिलाया और नीता वहां से चली गई। नीता के जाते ही प्रखर ने प्रिया को कॉल करा। प्रियल उस वक्त सुभाष, रेखा और नैना के साथ बैठकर खाना खा रही थी। प्रियल का फोन बजने पर नैना ने उसके फोन स्क्रीन पर नजर डाली, जिस पर प्रखर लिखा आ रहा था। प्रखर का नाम देखते ही नैना के चेहरे पर एक शरारती मुस्कान आ गई। लो भाई, अब तो हो गया खाना, अब तो सिर्फ बातें होंगी प्रखर और प्रियल की। <laughs> ये कहकर नैना हंसने लगी और सुभाष और रेखा के चेहरे पर भी मुस्कान आ गई। प्रियल थोड़ा एम्बेरस हो गई और नैना के सर पर हल्का सा मारते हुए वहां से चली गई। हेलो प्रखर, तुमने इस वक्त कैसे फोन किया? हम लोग खाना खा रहे थे, तुम्हारा फोन आता देखकर नैना ने मेरा मजाक बना दिया।
खुशी इतनी ज्यादा थी कि कंट्रोल ही नहीं हुई।
मतलब?
माँ हमारी शादी के लिए राजी हो गई हैं और हम लोग कल शादी की बात करने तुम्हारे घर आ रहे हैं।
एक पल को तो प्रियल को समझ ही नहीं आया कि प्रखर क्या कह रहा है। उसे अपने कानों पर यकीन ही नहीं हुआ। तुम सच कह रहे हो ना प्रखर?
एकदम सच कह रहा हूँ, कल इंतजार करना मेरा।
प्रियल ने शर्माकर फोन डिस्कनेक्ट कर दिया और बाहर हॉल में आकर सुभाष, रेखा, नैना को इस बारे में बताया। सबके सब ये जानकर बहुत खुश हुए। अगले दिन सब सुबह से प्रखर और उसके घर वालों के आने की तैयारियों में लग गए। थोड़ी देर बाद प्रखर अपने माता पिता और रजत के साथ आ गया और सब आपस में बातें करने लगे। प्रखर और प्रियल की शादी की बात होती देखकर रजत बार बार नैना को आंख मारकर इशारा कर रहा था और नैना नजरें चुरा रही थी।
आंटी वो जरा वॉशरूम जाना था।
हाँ हाँ बेटा। नैना नैना ने हाँ में सिर हिलाया।
बस कुछ सालों की बात है, भाई की जगह मैं और प्रियल की जगह तुम होगी।
तुम पागल हो क्या रजत? वहाँ सबके सामने बैठकर मुझे इशारे कर रहे हो, कोई देख लेता तो?
देख लेता तो देख लेता, जो काम कुछ सालों बाद होना है वो लगे हाथ अभी हो जाता।
ओ गॉड रजत, चलो अभी।
कुछ देर में रजत और नैना वापस हॉल में आ गए। प्रियल वहां आ चुकी थी। उसने एक सुंदर सा सलवार कमीज डाला हुआ था। भाई साहब, बहन जी, मैं चाहती हूँ जल्द से जल्द ये शादी हो जाए और मैं अपनी बहू को अपने घर ले जाऊं। जी बहन जी, मैं भी ऐसा ही चाहती हूँ।
तो ठीक है, अब अगर सब ऐसा ही चाहते हैं तो मैं आज ही पंडित जी से इन दोनों की शादी की डेट निकलवा लेता हूँ।
तभी नैना प्रखर को देखकर तपाक से बोली,
और बस फिर इनका हमसे ऑफिशियल तौर पर रिश्ता जुड़ जाएगा और मैं इनकी आधी घर वाली बन जाऊंगी। तैयार रहिएगा, पत्नी के साथ साथ साली के भी उतने ही नखरे उठाने पड़ते हैं।
हाँ, वो तो तुम्हें देखकर ही लग रहा है कि अच्छी खासी मेहनत करने वाली हो।
प्रखर की बात सुनकर सब हंसने लगे। शादी की बात पक्की करके प्रखर और उसके घर वाले वहां से चले गए। घर पहुंचकर अनुज सबसे बोले,
मैं आज बहुत खुश हूँ, मेरी बहू इस घर में आने वाली है।
हाँ अनुज, मैं भी उसी दिन का इंतजार कर रही हूँ। रीना, जिसे इस बारे में कुछ भी नहीं पता था, कमरे के दरवाजे पर खड़ी सब सुन रही थी और गुस्से में जल भुन रही थी। कुछ देर बाद आपस में बात करने के बाद सब अपने अपने काम पर निकल गए। सबके जाते ही रीना पैर पटकते हुए नीता के पास आई।
ये सब क्या है माँ? आप इस शादी के लिए कैसे राजी हो गई? आप तो इसके खिलाफ थी ना?
खिलाफ थी, पर अब नहीं हूँ।
पर क्यों? एक रात में ऐसा भी क्या बदल गया कि आपने अपना फैसला बदल लिया? आप जानती हैं ना मुझे प्रियल की बहन वो नैना बिल्कुल पसंद नहीं है, फिर आपने उसके घर में रिश्ता जोड़ दिया।
रिश्ता सिर्फ तुम्हारी बचकानी पसंद के हिसाब से तो नहीं करा जा सकता ना रीना, और तुम्हें इन घरेलू मामलों में पड़ने की कोई जरूरत नहीं है। अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। नीता ने रीना को डांट दिया। अपनी माँ का ये रूप देखकर रीना पैर पटकते हुए वहां से चली गई। नीता ने भी उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और अपने काम में लग गई। शाम को प्रियल के पिता सुभाष पंडित जी से शादी की डेट निकलवा कर लाए। पंडित जी ने एक महीने बाद की डेट निकाली थी। एक महीना तो बहुत कम है, कैसे क्या होगा?
अरे माँ, परेशान मत हो, मैं हूँ ना, हम सब मिलकर सारी तैयारियां कर लेंगे।
तुम मेरी नहीं बल्कि प्रियल की हेल्प करवा दो, उसकी भी तो कितनी तैयारियां होंगी ना बेटा।
हाँ हाँ माँ, सब हो जाएगा। मैं और प्रियल आज ही जाएंगे फंक्शंस के लिए ड्रेस देखने। सबसे बड़ा काम वही है। हाँ नैना, मुझे इसमें तुम्हारी हेल्प चाहिए होगी। I am here.
ऐसे सबने अपने अपने काम पकड़ लिए और शादी की तैयारियों में लग गए। कुछ ऐसा ही हाल प्रखर के घर में भी था। वहां पर भी प्रखर की सारी तैयारियों का जिम्मा रजत ने ले लिया था। शाम के चार बज रहे थे। नैना मार्केट जाने के लिए रेडी होकर प्रियल का हॉल में वेट कर रही थी और प्रियल तैयार हो रही थी। तभी उसके पास प्रखर का फोन आया।
हेलो नैना।
हाँ प्रखर, कहिए।
तुम लोग क्या कर रहे हो? और प्रियल प्रियल कहाँ है?
ये तो आप डायरेक्ट दीदी से भी पूछ सकते थे ना। वैसे वो रूम में रेडी हो रही है मार्केट जाने के लिए। आज हम लोग शादी का लहंगा देखने जा रहे हैं।
ओह दैट्स ग्रेट. तुम्हें मेरा एक काम करना होगा।
काम? कैसा काम?
प्रखर ने नैना से कुछ कहा, जिसे सुनकर नैना खुश होकर बोली,
आप जैसा चाहते हैं वैसा ही होगा।
ये कहकर नैना ने फोन डिस्कनेक्ट कर दिया। तब तक वहां प्रियल आ गई।
किससे बात कर रही थी? कुछ नहीं, एक फ्रेंड का फोन आया था। चलें?
हाँ। प्रियल और नैना दोनों स्कूटी से मार्केट के लिए निकल गईं। आज नैना स्कूटी ड्राइव कर रही थी।
अरे नैना, हमें तो मल्होत्रास के यहाँ जाना था ना, ये तुम कहाँ स्कूटी लेकर जा रही हो? अरे मुझे एक बहुत अच्छी शॉप पता चली है, तो पहले हम वहाँ देखते हैं, अगर नहीं समझ में आया तो फिर मल्होत्रास है ही। अरे पर कोई परवर नहीं।
नैना ने प्रियल की बात नहीं सुनी और गाड़ी चलाने लगी। थोड़ी देर बाद नैना ने एक बहुत बड़े शोरूम के बाहर गाड़ी रोक दी।
नैना, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है? तुमने सूरीज के बाहर गाड़ी रोकी है। जानती हो इनके रेट्स आसमान छूते हैं। जानती हूँ, पर तुम चलो तो।
अरे पर नैना प्रियल का हाथ पकड़कर शोरूम के अंदर ले आई, पर इससे पहले कि वो आगे कुछ बोलती, उसकी नजर वहां खड़े प्रखर और रजत पर पड़ी।
तुम दोनों यहाँ? अच्छा, मतलब ये तुम लोगों की मिली जुली भगत है। हाँ, काइंड ऑफ। लीजिए, कर दिया मैंने आपका काम। अब आप समझ गए होंगे कि कितने काम की चीज हूँ मैं। मेरे जैसी साली हर किसी को नहीं मिलती।
बिल्कुल मान गए। आ, चलो प्रियल, मैंने तुम्हारे लिए कुछ लहंगे शॉर्टलिस्ट करके रखे हैं, उन्हें देख लो चलकर।
प्रखर हाथ पकड़कर प्रियल को ले गया। उनके जाते ही रजत ने नैना का हाथ पकड़ लिया।
ये क्या कर रहे हो?
भाई अपनी दुल्हन के लिए लहंगा पसंद कर रहे हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी अपनी दुल्हन के लिए ड्रेस देख लूं।
रजत जबरदस्ती नैना का हाथ पकड़कर काउंटर पर ले गया और उसके लिए ड्रेसेस देखने लगा।
रजत क्या कर रहे हो? जब घर पर सब पूछेंगे ड्रेस कहाँ से आई तो मैं क्या जवाब दूंगी?
कह देना उनके दूसरे दामाद ने दिलाई है।
अरे
अरे देखो ना ड्रेस, तुम कब से इतना सोचने लगी। चलो।
प्रखर और रजत दोनों ने प्रियल और नैना की पसंद की ड्रेस ऑर्डर कर दी, जो कि बीस दिन बाद मिलनी थी। नैना थोड़ी टेंशन में थी कि क्या जवाब देगी, पर फिर भी रजत का मन देखकर उसने ड्रेस ले ली। थोड़ी देर बाद वो लोग अपने घर के लिए निकल गए। यूं ही दिन बीतने लगे और धीरे धीरे शादी का दिन आ गया। सुबह से ही घर में काफी चहल पहल थी और सब शादी की तैयारियों में लगे हुए थे। दोनों घरों में बहुत रौनक थी।
वहीं प्रखर के घर में रीना मुंह बनाकर अपने कमरे में बैठी हुई थी। तभी वहां नीता आई। रीना को ऐसे बैठे देखकर वो बोली, अरे रीना, तुम यहाँ ऐसे क्यों बैठी हो? कुछ ही देर में बारात चलने वाली है।
मुझे कहीं नहीं जाना माँ, आप जाइए और एंजॉय कीजिए।
ये क्या तरीका है बात करने का? आज तुम्हारे भाई की शादी है और तुम ऐसे कर रही हो। अरे झूमो नाचो, छोटी बहनों के लिए तो ये बहुत खास होता है और तुम ऐसे कर रही हो। जो कुछ मन में है उसे निकालो और अपने भाई की खातिर चलो। मैं भी तो चल रही हूँ ना। नीता ने रीना को काफी समझाया बुझाया और वो मान गई। थोड़ी देर में बारात प्रियल के घर पहुंच गई और प्रखर मंडप में बैठ गया।
कन्या को बुलाइए।
जी पंडित जी। रेखा प्रियल को लेने उसके कमरे में चली गई। जैसे ही वो कमरे में पहुंची तो उन्होंने देखा कि वहां नैना परेशान सी खड़ी है। उसे ऐसा देखकर रेखा बोली,
अरे नैना, तुम ऐसे क्यों खड़ी हो? और प्रियल कहाँ है?
पता नहीं माँ, दीदी कहाँ है? थोड़ी देर पहले एक ऑफिस कॉल अटेंड करने रूम से बाहर गई थी, पर तब से आई ही नहीं। ये क्या बोल रही हो? तुमने उसका फोन ट्राई किया? कहाँ जाएगी? यहीं कहीं होगी। नीचे पंडित जी बुला रहे हैं उसे। रुको, मैं फोन करती हूँ। ये कहकर रेखा प्रियल का फोन ट्राई करने लगी, पर किसी ने नहीं उठाया, जिससे वो भी परेशान हो गई। वो दोनों आपस में परेशान हो ही रही थी कि तभी रेखा के फोन पर प्रियल का फोन आया, जिसे देखकर उन्होंने चैन की सांस ली और तुरंत फोन रिसीव किया। प्रियल, कहाँ हो तुम? हद होती है बचपने की। नीचे पंडित जी तुम्हें बुला रहे हैं और तुम गायब हो। माँ, मैं ये शादी नहीं कर सकती। प्रियल की बात सुनकर रेखा शॉक्ड रह गई। आखिर क्यों प्रियल ने अपने ही प्यार से शादी करने से मना कर दिया और बीच शादी से वो कहाँ चली गई? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए Jo khayi Thi Kasam Wo Nibhayi Nahi कहानी का अगला भाग, सिर्फ अपने चैनल Love City पर। आपको हमारी नई कहानी कैसी लग रही है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। Thanks for watching.
कन्या को बुलाइए, शादी का मुहूर्त बीत रहा है।
पंडित जी ये कह ही रहे थे कि तभी रेखा वहां प्रियल को लेकर आ गई। प्रियल ने पूरा घूंघट लिया हुआ था। प्रियल चुपचाप मंडप में आकर बैठ गई। तभी सुभाष प्रियल के पास खड़ी रेखा के पास आए और धीरे से बोले,
इतनी देर कहाँ लगा दी तुम लोगों ने? पंडित जी कब से बुला रहे हैं।
रेखा ने उनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। तभी प्रियल के बगल में बैठे प्रखर ने उससे धीरे से पूछा,
प्रियल, तुमने वो वाला लहंगा क्यों नहीं पहना जो मैंने तुम्हें दिलाया था?
रेखा ने प्रखर की बात सुन ली और इससे पहले कि प्रियल कोई जवाब दे पाती, रेखा बोली, बेटा, हमारे यहाँ रिवाज है, लड़की अपनी शादी में अपनी माँ का लहंगा पहनती है। मुझे इस रिवाज के बारे में अभी कुछ दिनों पहले ही पता चला, जब हमारे परिवार के एक बुजुर्ग ने मुझे बताया। प्रियल को भी ये बात पता नहीं थी।
It's okay mummy ji, no problem.
पंडित जी ने मंत्र पढ़ने शुरू कर दिए और कुछ ही वक्त में उनकी शादी संपन्न हो गई। रीना दूर खड़ी शादी देख देख कर मुंह बना रही थी। कुछ वक्त में प्रियल विदा होकर जाने लगी। वो रेखा के गले लगकर बहुत रो रही थी। सुभाष की भी आंखें नम थीं। तभी उन्होंने इधर उधर देखकर कहा,
ये नैना कहाँ है? अपनी बहन को विदा करने नहीं आएगी क्या?
शादी की दौड़ भाग की वजह से उसकी तबीयत खराब हो गई है, इस वजह से वो आराम कर रही है। प्रियल मंडप में आने से पहले उससे मिलकर आई है।
अरे नैना को क्या हो गया?
रेखा की बात सुनकर सुभाष चुप हो गए। प्रियल अपनी माँ के गले लगकर बहुत रो रही थी और वो उसे समझा रही थी। कुछ ही देर में प्रियल की विदाई हो गई। प्रखर प्रियल को लेकर सबके साथ घर आ गया, जहां नीता ने अपने बेटे बहू का बहुत अच्छे से स्वागत किया और प्रियल का गृह प्रवेश कराया। अरे प्रियल, अब तो घूंघट ऊपर कर लो, कब तक अपना चेहरा छुपाए रहोगी? हम भी तो देखें अपनी बहू को। नीता प्रियल का घूंघट उठाने के लिए बढ़ने लगी, पर तभी रुककर बोली, चलो रहने देती हूँ, अब प्रखर ही सबसे पहले तुम्हारा घूंघट उठाएगा। ये कहकर वो हंसने लगी और उसके साथ साथ बाकी सब भी। <laughs> रीना जाओ, अपनी भाभी को उसके कमरे तक छोड़कर आओ। रीना ने मुंह बनाते हुए हाँ में सिर हिलाया और प्रियल के पास आकर बोली, चलिए। रीना प्रियल को लेकर प्रखर के कमरे में चली गई, जो बहुत अच्छे से सजा हुआ था, और प्रियल को बेड पर बिठा दिया। प्रियल थोड़ा कांपते हुए बेड पर बैठ गई। कुछ देर में वहां प्रखर आ गया और अपने प्यार को फूलों की सेज पर बैठे देखकर उसकी खुशी का ठिकाना नहीं था। प्रखर प्रियल के पास आकर बैठ गया और उसके कांपते हाथों पर अपना हाथ रखते हुए बोला,
प्रियल, मुझे यकीन नहीं हो रहा कि तुम इस रूप में मेरे सामने बैठी हो। हमारे प्यार को उसकी मंजिल मिल गई।
वो ये सब कह ही रहा था कि तभी उसके हाथ पर आंसू की एक बूंद गिरी, जिससे वो थोड़ा चौंकते हुए बोला,
क्या हुआ प्रियल, तुम रो क्यों रही हो? समझ गया, खुशी के आंसू हैं।
ये कहकर प्रखर ने प्रियल का घूंघट उठाया और अपने सामने उसने जो देखा, उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। वो बेड से उठकर खड़ा हो गया। उसके सामने प्रियल नहीं बल्कि नैना अपनी आंखें बंद करे बैठी हुई थी और उसकी आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे।
ये कैसा मजाक है नैना? देखो मजाक करना अपनी जगह है, पर इतना भी नहीं। चलो छोड़ो, ये बताओ प्रियल कहाँ है?
नैना ने प्रखर की बात का कोई जवाब नहीं दिया, जिसे देखकर प्रखर ने उससे दोबारा पूछा,
देखो नैना, मुझे मजाक अच्छा नहीं लग रहा है। बताओ प्रियल कहाँ है?
आपकी शादी प्रियल से नहीं बल्कि मुझसे हुई है। नैना की बात ने प्रखर को अंदर तक हिला दिया और वो थोड़े गुस्से में बोला,
क्या बकवास कर रही हो? मजाक की भी हद होती है।
मैं मजाक नहीं कर रही, यही सच है। प्रियल दीदी शादी छोड़कर चली गई थी, इसलिए मुझे उनकी जगह बिठा दिया गया।
ये सब तुम क्या बोल रही हो? भला प्रियल क्यों शादी छोड़कर जाएगी? ये शादी उसकी मर्जी और खुशी से ही हो रही थी, तो उसके पास ऐसा करने की क्या वजह होगी? मजाक छोड़ो और प्रियल को बुलाओ अब।
मैं जो कह रही हूँ सच कह रही हूँ। ये क्या मजाक है प्रियल, और अपनी शादी के दिन ऐसी अशुभ बातें नहीं करते हैं। मैंने कहा ना माँ, मैं ये शादी नहीं कर सकती। बेटा, मंडप में प्रखर बैठा हुआ है, इतने सारे रिश्तेदार, पड़ोसी, दोस्त सब मौजूद हैं, मैं क्या करूंगी? हमारी बहुत बेइज्जती होगी, प्लीज ऐसा मत करो। और प्रखर को तो तुम्ही ने चुना था ना, फिर तुम ऐसा क्यों कर रही हो? <laughs> माँ, मेरे पास आपके किसी भी सवाल का कोई जवाब नहीं है, बस मैं ये शादी नहीं कर सकती। ये कहकर प्रियल ने फोन डिस्कनेक्ट कर दिया। हेलो हेलो प्रियल। रेखा रोते हुए जमीन पर बैठ गई। हे भगवान, मैं क्या करूं? इस लड़की ने तो हमें कहीं का नहीं छोड़ा, अब क्या होगा? माँ, संभालिए खुद को। कैसे संभालूं नैना, क्या कहूंगी मैं नीचे जाकर? नैना भी अपनी माँ की ऐसी हालत देखकर बहुत परेशान थी। तभी रेखा ने अपना हाथ उसके हाथ पर रखा और कहा, अब अगर इस घर को और अपने माता पिता को कोई शर्मिंदगी से बचा सकता है तो वो सिर्फ तुम हो नैना। नैना हैरानी से रेखा की तरफ देखने लगी। तभी रेखा अपने हाथ जोड़ते हुए बोली, नैना, प्रखर से शादी करके इस घर की इज्जत बचा लो। माँ, आप ये क्या कह रही हैं? मैं कैसे? मेरे पास इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है नैना, प्लीज बेटा। नैना को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। तभी रेखा ने अलमारी से अपनी शादी का जोड़ा निकाला और नैना को दे दिया। नैना के मुंह से ये सब सुनकर प्रखर शॉक्ड रह गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे।
मुझे समझ नहीं आ रहा नैना कि मैं क्या कहूँ, क्या करूँ।
ये कहकर प्रखर अपना सर पकड़कर बैठ गया। नैना भी पत्थर सी बेड पर टेक लगाकर बैठ गई। उसकी आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे। दूसरी तरफ सुभाष ने सारे मेहमानों के जाने के बाद रेखा से कहा,
मैं जरा नैना को देखकर आता हूँ, सुबह तक तो अच्छी भली थी।
ये कहकर सुभाष नैना के कमरे की तरफ जाने लगा। तभी रेखा बोली,
नैना अपने कमरे में नहीं है।
कमरे में नहीं है तो कहाँ है?
सुभाष की बात सुनकर रेखा रोने लगी और उसने सुभाष को सारी बात बताई, जिसे सुनकर सुभाष ने अपना सर पकड़ लिया।
इतनी बड़ी बात तुमने मुझसे छुपाई रेखा।
तो क्या करती मैं, मुझे कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था।
मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि प्रियल ने ऐसा क्यों किया और वो है कहाँ?
पता नहीं कहाँ है। उसने न सिर्फ हमें कहीं मुंह दिखाने लायक छोड़ा, बल्कि नैना की भी जिंदगी बर्बाद करके रख दी। मुझे तो इस बात का डर है, जब प्रखर और उसके घर वालों को इस बारे में पता चलेगा तब वो कैसे रिएक्ट करेंगे।
सुभाष के चेहरे पर भी चिंता की लकीरें साफ नजर आ रही थी। सुबह हो गई थी। प्रखर और नैना शादी के ही कपड़ों में बैठे हुए थे। प्रखर ने एक नजर नैना पर डाली।
चलो नैना, हमें घर वालों को भी ये सच्चाई बतानी होगी।
नैना को बहुत घबराहट हो रही थी, जिसे प्रखर महसूस कर रहा था।
तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है, मैं संभाल लूंगा। चलो।
ये कहकर प्रखर नैना को लेकर कमरे से बाहर आ गया। बाहर सब लोग नाश्ते के लिए बैठे हुए थे और रजत बार बार नैना का फोन ट्राई कर रहा था, जो स्विच ऑफ जा रहा था। तभी नीता की नजर प्रखर पर पड़ी और उसके बगल में शादी के जोड़े में खड़ी नैना पर भी। नैना को वहां देखकर सबके सब चौंक गए। नैना, तुम यहाँ सुबह सुबह, वो भी इस लिबास में? नीता ने प्रखर की तरफ सवालिया नजरों से देखा।
मेरी शादी प्रियल से नहीं, नैना से हुई है।
प्रखर की बात सुनकर एक पल के लिए सबको झटका सा लगा और रजत को अपने कानों पर यकीन ही नहीं हुआ। प्रखर ने सबको पूरी बात बताई, जिसे सुनकर नीता गुस्से में बोली, इतना बड़ा धोखा हमारे साथ? वो लोग हमारे साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? एक बेटी से शादी तय की और दूसरी से करवा दी। मैं अभी फोन करके उनसे बात करती हूँ। ये कहकर नीता नैना के घर फोन करने के लिए आगे बढ़ी, पर तभी प्रखर उन्हें रोकते हुए बोला,
आप ऐसा कुछ नहीं करेंगी।
पर प्रखर,
अंकल आंटी ने जो कुछ भी किया मजबूरी में किया, क्योंकि वो प्रियल की वजह से मजबूर थे। लेकिन अभी किसी को भी शादी के बारे में पता नहीं है, इसलिए मैंने एक फैसला किया है।
कैसा फैसला?
अनजाने और धोखे से जुड़े रिश्ते को मैं नहीं मानता, इसलिए मैं अभी इसी वक्त नैना को उसके घर वापस छोड़कर आऊंगा। मेरी नजरों में शादी के कोई मायने नहीं है।
उसकी बात सुनकर सब शॉक्ड रह गए।
चलो नैना।
प्रखर नैना को ले जाने लगा।
रुको प्रखर।
अनुज की आवाज सुनकर प्रखर और नैना रुक गए।
तुम्हारे मानने या ना मानने से इस बात को झुटलाया नहीं जा सकता कि तुम्हारी और नैना की शादी नहीं हुई। अनजाने में ही सही, पर तुम दोनों ने पवित्र अग्नि के सामने सात फेरे लिए हैं, जिसने तुम्हें जिंदगी भर के रिश्ते में बांध दिया है। तुम चाह कर भी इसे ऐसे खत्म नहीं कर सकते हो।
ये आप क्या कह रहे हैं? ये शादी नहीं, धोखा है।
किसी भी हालत में रिश्ता जुदा हो, पर आज की सच्चाई ये है कि नैना प्रखर की पत्नी है और इस घर की बहू, इसलिए वो यहाँ से कहीं नहीं जाएगी, बल्कि इसी घर में रहेगी।
आप ऐसा कैसे कर सकते हैं पापा? आपको इसका और इसके परिवार का धोखा दिखाई नहीं दे रहा? मुझे तो इसमें कोई ना कोई चाल लग रही है।
तुम चुप रहो रीना, छोटी हो छोटी ही रहो। पापा, इस तरह के रिश्ते का क्या मतलब है? जब मैं नैना को कभी अपनी जिंदगी में शामिल ही ना कर पाऊं तो मैं नैना को कभी अपना नहीं पाऊंगा। ये तो वक्त ही बताएगा बेटा।
जिंदगी को खुलकर जीने वाली नैना आज एकदम चुप खड़ी सब सुन रही थी, जबकि वहां मौजूद हर इंसान अपनी अपनी तरह से उसकी जिंदगी का फैसला ले रहे थे। उसकी जिंदगी में ऐसा कुछ हो जाएगा उसने कभी सोचा भी नहीं था। दूसरी तरफ रजत नम आंखों से बस नैना को देखे जा रहा था।
आज उसका प्यार उसके भाई की पत्नी के रूप में खड़ा था। हर किसी की जिंदगी की एक अजब सी उलझन थी। अनुज के फैसले के आगे कोई कुछ नहीं बोल पाया और नैना उसी घर में रुक गई। अनुज ने फोन करके नैना के घर पर बात कर ली और दोनों परिवारों ने हालात को देखते हुए इस रिश्ते को एक मौका देने का फैसला किया। प्रियल का अभी भी कुछ पता नहीं चला था। रात हो गई थी। नैना किचन में पानी लेने आई। उस वक्त वहाँ कोई मौजूद नहीं था। वो पानी लेकर अपने कमरे की तरफ जाने लगी, तभी उसके सामने रजत आ गया और वो उससे टकराते टकराते बची। रजत घर से बाहर जा रहा था। दोनों की एक दूसरे से नजरें मिली, जिसमें दोनों का ही दुख साफ नजर आ रहा था। कुछ देर तक वो दोनों एक दूसरे को यूं ही देखते रहे। तभी नैना ने अपनी नजरें झुका ली और रजत से नजरें चुराते हुए वहां से जाने लगी।
नैना,
रजत के मुंह से अपना नाम सुनकर उसने अपनी आंखें बंद कर ली। आंसू की धार उसकी आंखों से बह गई और उसके कदम रुक गए।
तुम ठीक हो?
ठीक होने के अलावा और कोई रास्ता भी तो नहीं है।
कभी सोचा नहीं था कि कभी हम ऐसे आमने सामने खड़े होंगे।
जो सोचो वो होता कहाँ है। बहुत फिल्मी थी ना मैं, हर चीज़ फिल्मी स्टाइल में पसंद थी। <laughs> देखो मेरी पूरी जिंदगी ही फिल्म बन गई।
नैना ने अपनी आंखों से आंसू पोंछे और वहां से चली गई। रजत ने भी अपने आंसू पोंछे और वहां से चला गया। वहीं दूसरी तरफ कमरे में प्रखर प्रियल की तस्वीर हाथ में लिए खिड़की के पास खड़ा था और अपने और उसके बीच के पलों को याद कर रहा था।
क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा? क्या कमी रह गई थी मेरे प्यार में? अगर तुम्हें यही करना था तो प्यार का दिखावा क्यों किया?
दरवाजे के पास खड़ी नैना सब कुछ सुन रही थी। उसे भी प्रखर के लिए बहुत बुरा लग रहा था। वो चुपचाप कमरे में आ गई। नैना को कमरे में आया देखकर प्रखर ने अपने आंसू पोंछे और प्रियल की तस्वीर को पॉकेट में रख लिया।
नैना, तुम बेड पर सो जाओ, मैं यहाँ सोफे पर सो जाऊंगा।
उसकी ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ बेड पर सो जाइए, मैं सोफे पर सो जाऊंगी। वैसे भी गलती मेरी बहन से हुई है तो एडजस्ट मुझे ही करना चाहिए।
प्रियल ने जो भी किया नैना, उसके लिए मैं तुम्हें कसूरवार नहीं मानता, बल्कि मुझे इस बात का अफसोस है कि इस सब में तुम्हारी जिंदगी बर्बाद हो गई।
आप बेड पर सो जाइए, मैं सोफे पर सो जाऊंगी।
ये कहकर नैना ने तकिया उठाया और सोफे पर जाकर लेट गई। प्रखर ने एक नजर उसे देखा और फिर खुद भी बेड पर जाकर लेट गया और लाइट्स ऑफ कर दी। अगले दिन अनुज ने नैना और प्रखर को हॉल में बुलाया।
ये कल की शिमला की टिकट्स हैं, तुम लोग कल ही शिमला के लिए निकल रहे हो। इस सब की क्या जरूरत है पापा? अरे कैसे जरूरत नहीं है, नई नई शादी है तुम दोनों की, तो एक दूसरे को समझने के लिए एक साथ वक्त बिताना बहुत जरूरी है। बाकी मैं कुछ नहीं जानता, तुम दोनों कल रात को निकल रहे हो, बस दैट्स फाइनल.
प्रखर और नैना को अनुज की बात माननी पड़ी और प्रखर ने उनसे टिकट ले ली। नीता और रीना ये सब देखकर मन ही मन जल भुन रही थी। अगले दिन शाम को प्रखर और नैना एयरपोर्ट के लिए निकल गए। वहीं दूसरी तरफ सुभाष और रेखा के घर की किसी ने डोरबेल बजाई। ये इतनी रात को कौन आया है?
दरवाजा खोलते ही उनकी आंखें फटी की फटी रह गईं, क्योंकि सामने कोई और नहीं बल्कि प्रियल जख्मी हालत में खड़ी हुई थी। आखिर कहाँ थी प्रियल अभी तक? क्या होगा नैना और प्रखर के इस अनचाहे रिश्ते का अंजाम? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए Jo khayi Thi Kasam Wo Nibhayi Nai, सिर्फ अपने चैनल Love City पर। Thanks for watching.
नैना और प्रखर शिमला के होटल में पहुंच गए थे। दोनों रिसेप्शनिस्ट के पास गए।
Hi, I am Prakhar Shekhawat, मेरे नाम से एक बुकिंग होगी।
One second sir, let me check. Receptionist system पर चेक करने लगी। Mister Prakhar Shekhawat and Mrs Naina Shekhawat, right?
Ji.
Yes sir, आपके नाम से हनीमून स्वीट बुक है। हनीमून स्वीट सुनकर प्रखर और नैना दोनों एम्बैरस हो गए और एक दूसरे से नजरें चुराने लगे। रूम की कीज लेकर प्रखर और नैना अपने सामान के साथ रूम की तरफ चले गए। कुछ ही देर में वो लोग रूम में पहुंच गए। उनका कमरा काफी डेकोरेटेड था। इस तरह से चीजें देखकर प्रखर और नैना बहुत ऑकवर्ड फील करने लगे। उन्हें बहुत अजीब सा लग रहा था।
नैना तुम फ्रेश हो जाओ, मैं अभी आता हूँ।
नैना ने हाँ में सिर हिलाया और प्रखर वहां से चला गया। नैना भी नहाने चली गई।
क्या करूं मैं? नैना और मेरे बीच का रिश्ता ऐसे बदला है कि एक दूसरे से नजरें मिलाना भी मुश्किल हो गया है। प्रियल, तुमने ना सिर्फ मेरी बल्कि अपनी बहन की जिंदगी भी बर्बाद कर दी है। कितना प्यार करते थे हम तुम्हें और तुमने ये किया।
प्रखर के चेहरे पर एक गुस्सा और झुंझलाहट साफ नजर आने लगी। थोड़ी देर में प्रखर दोबारा से होटल रूम में चला गया। उसी वक्त नैना बाथरूम से नहाकर निकली। उसके गीले बाल उसके चेहरे पर आ रहे थे और उसने दुपट्टा भी नहीं लिया हुआ था। प्रखर को देखते ही वो तेज कदमों से बेड पर पड़े दुपट्टे को लेने बढ़ी, पर भीगे होने की वजह से उसका पैर फिसल गया और वो गिरने लगी। नैना गिरने ही वाली थी कि तभी प्रखर ने उसे अपनी मजबूत बाहों में थाम लिया। दोनों एक दूसरे को देखने लगे। कुछ पल एक दूसरे को देखकर नैना ने अपनी नजरें घुमा ली और सीधी खड़ी हो गई और वहां से जाने लगी।
नैना,
प्रखर के रोकने पर वो रुक गई।
नैना मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ।
कहिए।
जो कुछ भी हुआ वो जितना मुश्किल तुम्हारे लिए है उतना ही मुश्किल मेरे लिए भी है। पर हम कब तक इस तरह से रहेंगे? इसका कोई तो सोल्यूशन निकालना ही होगा।
नैना प्रखर को देखने लगी।
ये रिश्ता जुड़ने से पहले हम दोस्त थे नैना। मैं चाहता हूँ हम अभी चीजों को साइड में रखकर फिर से दोस्त की तरह रहें। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे स्वभाव का चुलबुलापन जो इन सब चीजों की वजह से कहीं खो गया है वो वापस आ जाए।
ये सिर्फ कहना आसान है, करना उतना ही मुश्किल। पहले की नैना और आज की नैना में बहुत अंतर है प्रखर। पहले की नैना के पास बहुत सी वजह थी खुश रहने की, और आज की नैना किसी और की जिंदगी का जबरदस्ती हिस्सा बनी बैठी है। कहकर नैना खिड़की के पास जाकर खड़ी हो गई और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। प्रखर भी उसके पास आकर खड़ा हो गया।
नहीं नैना, तुम्हें इस तरह से सोचने की कोई जरूरत नहीं है, बल्कि तुम तो इतनी अच्छी हो कि किसी और की गलती का बोझ बिना ऑफ किए तुमने अपने सर पर ले लिया। इसीलिए तुम ऐसी जिंदगी जीने की हकदार नहीं हो।
कुछ दिन बीत जाने दो, उसके बाद मैं खुद पापा को समझाऊंगा और तुम्हें संचार रिश्ते से आजाद कर दूंगा। पर जब तक तुम यहाँ हो, मैं नहीं चाहता कि तुम ऐसे घुट घुट कर जियो।
नैना के पास प्रखर की बात का कोई जवाब नहीं था और वो उसे देखने लगी। प्रखर उसकी तरफ देखकर मुस्कुराने लगा। नैना के होठों पर भी हल्की सी मुस्कान आ गई।
तो फिर जल्दी से तैयार हो जाओ, हम घूमने चलते हैं।
घूमने?
अब शिमला आ ही गए हैं तो घूम ही लेते हैं। कम ऑन फास्ट, मैं भी बस अभी रेडी होकर आता हूँ।
ये कहकर प्रखर फ्रेश होने चला गया। आज कई दिनों बाद नैना का मन भी कुछ हल्का हुआ था। वो भी रेडी होने लगी और थोड़ी देर में वो दोनों घूमने के लिए निकल गए। दूसरी तरफ प्रियल घर के सोफे पर बैठी बस रोए जा रही थी। सुभाष और रेखा भी वहीं मौजूद थे। अपनी बेटी को ऐसे रोते देखकर उन्हें खराब तो लग रहा था, पर गुस्सा उनके प्यार पर हावी हो रहा था।
कहा थी तुम शादी वाले दिन थी प्रियल? मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि तुम हमारे साथ ऐसा कर सकती हो, जबकि ये शादी तो तुम्हारी मर्जी से ही हो रही थी। जवाब क्यों नहीं देती? क्यों किया तुमने ऐसा?
मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया पापा, बल्कि मेरे साथ किसी ने ऐसा किया है। मैं तो बहुत खुश थी इस शादी से, तो भला मैं ऐसा क्यों करूंगी?
कहना क्या चाहती हो?
प्रियल शादी के जोड़े में अपने कमरे में बैठी थी, तभी उसका फोन बजा। हेलो हेलो, मिस प्रियल से बात हो रही है मेरी? जी हाँ, कहिए। मैं खन्ना इंटरनेशनल लिमिटेड से बात कर रही हूँ। खन्ना इंटरनेशनल? जी, हमारे पास एक जॉब ऑफर है आपके लिए, पर आपके पीछे से बहुत शोर आ रहा है। वो एक्चुअली आज मेरी शादी है तो इसी वजह से। ओह कॉन्ग्रेचुलेशंस, फिर तो I guess आप ये जॉब नहीं कर पाएंगी। ओके, मेरी ड्रीम कंपनी से कॉल आया है, वो भी आज के ही दिन। सच में प्रखर मेरे लिए कितना लकी है। एक मिनट, आप मुझे जॉब प्रोफाइल बता दीजिए, मैं एक दो दिन में इंटरव्यू के लिए आ जाऊंगी। ओके, बट आपके पीछे से बहुत शोर आ रहा है। एक मिनट। प्रियल घर के पीछे वाले दरवाजे से घर के बाहर निकल गई, जहां कोई नहीं था, और उस लड़की से बातें करने लगी। वो उससे बात कर ही रही थी कि तभी एक हाथ पीछे से उसके मुंह पर आया और वो बेहोश हो गई। प्रियल की जब आंख खुली तो वो एक अंधेरे कमरे में थी। वो बहुत डर गई। मैं मैं यहाँ कैसे आई? कौन लाया मुझे यहाँ? वो ये सब सोच ही रही थी कि तभी दो आदमी उसके सामने आकर खड़े हो गए। वो उसे घूर घूर कर देख रहे थे। उन्हें देखकर साफ पता चल रहा था कि वो गुंडे हैं। प्रियल उन्हें देखकर बहुत डर गई। कौन कौन हो तुम लोग और मुझे यहाँ लेकर क्यों आए हो? क्या बिगाड़ा है मैंने तुम्हारा? मेरी शादी है आज, प्लीज मुझे जाने दो।
अगर तुम्हें छोड़ना ही होता तो हम तुम्हें यहाँ लेकर ही क्यों आते?
क्या चाहिए तुम्हें मुझसे?
एक फोन कॉल।
मतलब?
अपने घर फोन करके कहो कि तुम ये शादी नहीं कर सकती।
क्या बकवास कर रहे हो तुम? मैं ऐसा क्यों कहूंगी?
कहना तो तुम्हें पड़ेगा, वरना।
उस गुंडे ने प्रियल के सर पर बंदूक तान दी, जिससे प्रियल बहुत डर गई। ऐसा क्यों कर रहे हो तुम लोग मेरे साथ और किसके कहने पर?
अपनी बकवास बंद करो और जो कहा है वो करो।
उस गुंडे ने फोन मिलाकर प्रियल को दे दिया। प्रियल की बात सुनकर सुभाष और रेखा दोनों शॉक्ड रह गए। उसके बाद उन लोगों ने जबरदस्ती मुझसे वो सब कहलवाया और कुछ दिनों तक मुझे कैद में रखा और आज अपने आप छोड़ दिया। आखिर किसने ये सब करके हमसे दुश्मनी निकाली है? हमने तो आज तक कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा। रेखा ने आगे बढ़कर प्रियल को गले लगा लिया। माँ, प्रखर कैसा है? बहुत दुखी होगा ना वो मेरे जाने से। उसे फोन करके सारी बात बताती हूँ। प्रखर का नाम सुनते ही रेखा के चेहरे की हवाइयां उड़ गईं।
जिसने भी ये सब किया है मैं उन्हें सजा जरूर दिलवाऊंगा। मेरी दोनों बेटियों की जिंदगी इस वजह से बर्बाद हो गई।
दोनों बेटियों की? मतलब क्या हुआ नैना को और वो है कहाँ? सुभाष और रेखा ने एक दूसरे की तरफ देखा और दोनों चुपचाप खड़े हो गए। प्रियल के बार बार पूछने पर रेखा ने उसके गाल पे हाथ रखा और उसे सोफे पर बिठाया। प्रियल, अब मैं जो कुछ तुम्हें बताने जा रही हूँ उसे ध्यान से सुनना और प्लीज बात समझने की कोशिश करना। बात क्या है माँ? बेटा, जब उस दिन तुमने फोन पर कहा कि तुम नहीं आओगी तो मैं बहुत घबरा गई और उसी घबराहट में मैंने घबराहट में क्या माँ? बताइए। मैंने नैना से प्रखर से शादी करने की भीख मांगी और मजबूरन उसे प्रखर से शादी करनी पड़ी। ये सुनते ही प्रियल के होश उड़ गए और वो बस पत्थर सी बनी वहीं बैठी रही। <laughs> मुझे माफ कर दो बेटा, मेरे पास उस दिन और कोई रास्ता नहीं था सिवाय इसके। अगर मुझे पता होता तुम्हारे साथ ऐसा कुछ हुआ है तो मैं ऐसा कभी नहीं करती। पता नहीं भगवान ने क्यों मेरे ही हाथों मेरी दोनों बेटियों की जिंदगी खराब करवा दी। <laughs> प्रियल की आंखों के सामने उसके और प्रखर के साथ बिताए पल गुजर गए। सुभाष और रेखा उसे समझाने की कोशिश कर रहे थे, मगर उसे तो मानो कुछ सुनाई ही नहीं दे रहा था। वो अपने ही ख्यालों में खोई हुई थी। प्रियल चुपचाप अपने कमरे में चली गई। उसने अंदर से दरवाजा बंद कर लिया और दरवाजे से टेक लगाकर जोर जोर से रोने लगी। बाहर सुभाष और रेखा अपनी बेटी की ऐसी हालत देख देख कर बहुत दुखी हो रहे थे, पर उनके हाथ में कुछ नहीं था। अगले दिन सुबह प्रियल अपने कमरे से बाहर आई। उसका चेहरा देखकर साफ पता चल रहा था कि वो पूरी रात रोई है। रेखा उसके पास आई और उसके कंधे पर हाथ रखा। तुम ठीक तो हो ना? मैं ठीक हूँ माँ, मैं प्रखर और नैना से मिलने जा रही हूँ।
ये सुनकर रेखा के चेहरे की हवाइयां उड़ गईं, जो प्रियल समझ गई। घबराइए नहीं माँ, मैं बस उन दोनों से मिलकर उनसे माफी मांगना चाहती हूँ, जो कुछ भी उन्हें मेरी वजह से सहना पड़ा उसके लिए। ये सुनकर रेखा की जान में जान आई। पर बेटा, वो तो अभी यहाँ है नहीं, शिमला गए हैं। वो प्रखर के पापा ने उन दोनों की टिकट्स बुक कर दी थी। ये कहते कहते रेखा चुप हो गई। प्रियल ने भी कोई जवाब नहीं दिया। तभी वहां सुभाष आ गए।
प्रियल चलो पुलिस स्टेशन, उन गुंडों के खिलाफ कंप्लेंट करने।
कहाँ? प्रियल सुभाष के साथ पुलिस स्टेशन चली गई और उन गुंडों के खिलाफ कंप्लेंट कर दी। वहीं दूसरी तरफ प्रखर और नैना के बीच की ऑकवर्डनेस कम हो रही थी और दोनों अच्छे दोस्तों की तरह रह रहे थे। एक हफ्ता बीत गया था और आज प्रखर और नैना को वापस आना था। दोनों शाम की फ्लाइट से वापस आ गए और थोड़ी देर में घर पहुंच गए। उस वक्त घर पर सब मौजूद थे। नीता और रीना उन दोनों को देखकर जल भुन गई। रजत बस चुपचाप सब देख रहा था और अनुज खुश थे उन दोनों को देखकर।
कैसी रही तुम दोनों की ट्रिप? अच्छी थी पापा।
नैना भी हल्का सा मुस्कुरा दी और उसने तिरछी नजर रजत पर डाली जो चुपचाप खड़ा हुआ था। तभी दरवाजे के पास से किसी ने जोर से चिल्लाया, नैना! सब एकदम से चौंक गए और दरवाजे की तरफ देखने लगे तो वहां प्रियल गुस्से में खड़ी थी। प्रियल को देखकर सब शॉक्ड रह गए। प्रियल गुस्से में नैना के सामने आई और उसने उसे एक झन्नाटेदार थप्पड़ खींच कर मार दिया। ये देखकर वहां मौजूद सब लोग हैरान रह गए। अचानक से प्रियल को क्या हो गया जो उसने नैना को यूं थप्पड़ मार दिया? ये देखकर प्रखर कैसे रिएक्ट करेगा? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए Jo khayi Thi Kasam Wo Nibhayi Nahi कहानी का अगला भाग, सिर्फ अपने चैनल Love City पर। Thanks for watching. Priyal को वहां देखकर सब चौंक गए और उसके नैना को थप्पड़ मारने की हरकत से सब हिल गए। नैना भी बस उसे हैरानी से देखे जा रही थी, पर इससे पहले कि वो कुछ बोलती प्रखर वहां आ गया।
अब तुम यहाँ पर क्या लेने आई हो प्रियल? और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई नैना पर हाथ उठाने की?
प्रखर के मुंह से ऐसे शब्द सुनकर प्रियल को दुख तो बहुत हुआ, पर फिर भी वो खुद को संभालते हुए बोली, तुम इसकी तरफदारी इसलिए कर रहे हो प्रखर क्योंकि तुम्हें इसकी सच्चाई नहीं पता है। जब तुम्हें इसका घिनौना सच पता चलेगा तब तुम भी हैरान रह जाओगे। प्रियल ये सब बोल ही रही थी कि तभी वहां सुभाष और रेखा भी आ गए।
अब कौन सी नई कहानी गढ़ने आई हो तुम यहाँ?
नहीं प्रखर, मैं बेकसूर हूँ, बल्कि जो कुछ भी हुआ इसकी जिम्मेदार ये नैना है। प्रियल ने गुस्से में नैना की तरफ उंगली उठाते हुए कहा। अपने ऊपर इल्जाम लगता देखकर नैना भी चौंक गई। ये तुम क्या कह रही हो दीदी? चुप, नाटक करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मैं तुम्हारा सच जान चुकी हूँ। क्या सच? कैसा सच? मैं शादी से खुद भागी नहीं थी, बल्कि तुमने मुझे किडनैप कराया था। प्रियल की ये बात सुनकर नैना सहित वहां मौजूद सब लोग चौंक गए।
अपनी करतूत को छुपाने के लिए तुम सारा इल्जाम नैना पर डाल रही हो, जिसकी जिंदगी तुम्हारी वजह से खराब हो गई। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था प्रियल कि तुम इतना गिर सकती हो।
प्रखर, मैं तुमसे प्यार करती थी और हमारी शादी मेरी मर्जी से हो रही थी, तो तुम ही बताओ कि मेरे पास क्या रीजन था शादी से भागने का।
प्रियल की बात सुनकर सब सोच में पड़ गए। तभी रजत बोला,
आपके पास रीजन था या नहीं ये मैं नहीं जानता, पर जो इल्जाम आप नैना पर लगा रही हैं वो एकदम बेबुनियाद है। इसके लिए मैं श्योर हूँ। नैना मेरी दोस्त है और मैं उसे बहुत अच्छे से जानता हूँ, वो कभी भी ऐसा कुछ नहीं कर सकती।
तुम चुप रहो रजत, मुझे भी प्रियल की बात सही लग रही है। अरे वो तो हमारे प्रखर से प्यार करती थी, तो शादी से भागेगी क्यों?
क्या सबूत है तुम्हारे पास कि ये सब नैना ने किया है? और क्या हुआ था तुम्हारे साथ?
प्रियल ने प्रखर और बाकी सबको उसके साथ शादी वाली रात जो कुछ भी हुआ सब बताया, जिसे सुनकर सब शॉक्ड रह गए।
जब मैं वापस आई और मुझे तुम्हारी और नैना की शादी के बारे में पता चला तो मुझे नैना के लिए बहुत दुख हुआ और शर्मिंदगी भी महसूस हुई कि मेरी वजह से नैना को एक अनचाहे रिश्ते में बंधना पड़ा। मैंने और पापा ने पुलिस स्टेशन जाकर उन गुंडों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई। आज सुबह वो गुंडे पकड़े गए और उन्होंने अपने मुंह से कबूल किया है कि ये सब उन्होंने नैना के कहने पर किया है। झूठ बोल रहे हैं वो दीदी, एक बार अपने दिल से पूछो कि क्या मैं तुम्हारे साथ ऐसा कर सकती हूँ और मुझे क्या मिलेगा ये सब कुछ करके।
प्रखर,
क्या कहना क्या चाहते हो तुम?
शुरू से तुम्हारी नजर प्रखर पर थी ना, इसलिए तुम उसे जीजा बुलाने से कतराती थी। बस करो प्रियल, तुम कहाँ की बात कहाँ लेकर जा रही हो?
नहीं माँ, अब मुझे समझ आ रहा है सब कुछ। मुझे याद आ रहा है कि एक दिन इसने बोला भी था कि तुम देखते जाओ मैं प्रखर को क्या बुलाती हूँ।
नैना ये सब कुछ सुनकर बहुत हैरान थी। उसे भी ये बात याद आ रही थी जो उसने रजत की पत्नी के तौर पर प्रखर से रिश्ता बनने को लेकर कही थी, पर वो इस वक्त इतनी मजबूर थी कि ये बात भी किसी के सामने नहीं कह सकती थी। हालात को देखते हुए रीना भी आग में घी डालते हुए बोली,
मुझे तो शुरू से ही इस लड़की पर शक था, पर तब तो मेरी बात किसी ने मानी नहीं। अब भुगतो। अरे जो लड़की अपनी सगी बहन के साथ ऐसा कर सकती है वो बाकी लोगों के साथ क्या ही करेगी।
बिल्कुल सही कहा रीना। अरे मैं तो अपने प्रखर की शादी प्रियल से कराने के लिए राजी हुई थी, ना कि इस नैना से। मैं तो इसे पहले ही दिन से यहाँ से निकालना चाहती थी, पर उस वक्त मेरी किसी ने नहीं सुनी। पर अब मैं इस लड़की को एक पल के लिए भी अपने घर में नहीं रहने दूंगी।
ये कहकर नीता नैना के पास आई और उसका हाथ पकड़कर ले जाने लगी।
रुको, नैना कहीं नहीं जाएगी।
आप अभी भी इस लड़की की साइड ले रहे हैं?
हाँ, क्योंकि जितना मैंने इतने दिनों में नैना को समझा है उस हिसाब से वो ऐसा कुछ नहीं कर सकती।
अरे आप पर तो न जाने इस लड़की ने क्या ही जादू कर दिया है, तभी इसकी असलियत आपको दिखती नहीं।
सिर्फ पापा ही नहीं बल्कि मुझे भी पूरा यकीन है कि नैना ऐसा कुछ नहीं कर सकती। वो गुंडे झूठ बोल रहे हैं।
प्रखर के मुंह से ये सब सुनकर प्रियल को बहुत धक्का लगा।
<laughs> आज तुम्हें मुझसे ज्यादा नैना पर यकीन है प्रखर, जबकि वो ही हम दोनों के अलग होने की वजह है। कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम्हें उससे प्यार हो गया है? <laughs>
प्रियल!
प्रियल रोते हुए वहां से चली गई। नैना की भी आंखों में आंसू थे। तभी सुभाष और रेखा नैना के पास आए।
क्या आप दोनों को भी ऐसा लगता है कि मैं ऐसा कुछ कर सकती हूँ?
हमारा मन तो नहीं मानता, पर उन गुंडों ने तुम्हारा नाम लिया है बेटा। झूठ बोल रहे हैं वो गुंडे जिसने प्रियल को किडनैप कराया था। मुझे लगता है कि उसी ने नैना का नाम लेने के लिए भी उन गुंडों को बोला होगा, ताकि सारा इल्जाम नैना पर आ जाए। रजत सही कह रहा है, मुझे भी ऐसा लगता है।
जो कुछ भी है सबके सामने आ जाए और मेरी दोनों बेटियों की जिंदगी दोबारा से सही रास्ते पर आ जाए। मैं बस भगवान से यही प्रार्थना करती।
ये कहकर रेखा और सुभाष वहां से चले गए। नैना भी रोते हुए अपने कमरे में चली गई। रजत का बहुत मन कर रहा था नैना के पास जाने का, पर वो मजबूर था। प्रखर नैना के पीछे पीछे गया। नैना खिड़की के पास खड़ी होकर रोए जा रही थी। उसे ऐसे देखकर प्रखर उसके पास आया और बहुत संकोच से उसके कंधे पर हाथ रखा। नैना थोड़ा चौंक गई और उसने अपने आंसू पोंछे।
मैं जानता हूँ अभी जो कुछ भी हुआ इससे तुम बहुत परेशान और दुखी हो, पर चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। बहुत जल्द सारा सच सबके सामने आ जाएगा।
आपको तो ऐसा नहीं लगता ना प्रखर कि मैंने ये सब कुछ किया है?
बिल्कुल नहीं नैना, जितना मैं तुम्हें जानता हूँ तुम ऐसा नहीं कर सकती।
नैना के होठों पर हल्की सी मुस्कान आ गई और प्रखर के भी। कमरे के बाहर खड़ा रजत ये सब देख रहा था। उसकी भी आंखों में आंसू थे।
शायद हमारी किस्मत में यही होना लिखा था।
ये कहकर रजत वहां से चला गया। नीता गुस्से में अपने कमरे में टहल रही थी कि तभी वहां रीना आई।
देखा, मैंने कहा था ना माँ कि ये नैना बहुत चालू चीज है। अरे ये अपनी बहन की नहीं हुई तो और किसी की क्या होगी।
नीता गुस्से में घुलती रीना की बड़बड़ सुनते जा रही थी। तभी वो चिल्लाकर बोली, चुप करो रीना, कितनी देर से सुन रही हूँ तुम्हारी बकवास। एक तो मेरा पूरा प्लान फेल हो गया और दूसरा तुम मेरा सर खा रही हो।
प्लान?
हाँ, ये सारा प्लान मैंने ही बनाया था ताकि मैं प्रियल को प्रखर की जिंदगी से निकाल सकूं, पर यहाँ तो सारा खेल ही उल्टा पड़ गया। न जाने कौन सा जादू टोना करती हैं ये लड़कियां कि मेरे दोनों बेटों को अपने वश में कर लिया है इन्होंने।
आपने इतनी प्लानिंग करी और मुझे बताया तक नहीं। मुझे बताती तो मैं आपको और आइडियाज दे देती। मुझे कॉलेज में पता चला है कि रजत और नैना सिर्फ दोस्त नहीं थे, बल्कि उनका अफेयर चल रहा था।
क्या मतलब, एक भाई से शादी और दूसरे से प्यार? मजा आ गया। इस बात का इस्तेमाल करके तो मेरा मकसद बहुत आसानी से पूरा हो सकता है। नीता के चेहरे पर एक खुशी की लहर आ गई। वो जैसे ही पलटी, उसके सामने अनुज खड़े हुए थे, जिसने उनकी सारी बातें सुन ली थी। नीता और रीना अनुज को अपने सामने देखकर बहुत डर गई।
ये सब कुछ तुम्हारा किया धरा था नीता, मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि तुम इतनी घटिया हरकत कर सकती हो। और तो और रजत और नैना के बीच शादी से पहले के रिश्ते का सहारा लेकर नैना और प्रखर की शादी बर्बाद करना चाहती हो तुम।
ऐसी कोई बात नहीं है।
शट अप मेरी एक बात कान खोलकर सुन लो तुम। अगर तुमने कोई भी उल्टी सीधी हरकत करने की कोशिश भी करी तो मैं तुम्हारा सच घर वालों के सामने बता दूंगा और तुम्हें इस घर से भी धक्के मार कर निकाल दूंगा। इसीलिए कोई प्लान बनाने की हिमाकत भी मत करना।
ये कहकर अनुज गुस्से में वहां से चले गए और नीता और रीना बस वहां खड़ी खड़ी देखती रह गईं। दूसरी तरफ नैना ने प्रियल को फोन करा। अब क्या लेने के लिए तुमने फोन किया है मुझे? दीदी, मैं सच कह रही हूँ, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया है। मैं क्यों करूंगी ऐसा कुछ भी? आप जानती हैं ना कि मैं आपसे कितना प्यार करती हूँ। आपको दुख पहुंचाना तो दूर की बात है, मैं ऐसा सोच भी नहीं सकती। <laughs> हो गया नाटक पूरा। मैं तुम्हारी किसी भी बात में नहीं आने वाली हूँ नैना। आइंदा मुझे फोन मत करना तुम, समझी? ये कहकर प्रियल ने फोन काट दिया। प्रियल के ऐसे व्यवहार से नैना को बहुत ठेस पहुंची और वो रोने लगी। तभी वहां प्रखर आ गया और उसने नैना को रोते हुए देखा।
क्या हुआ नैना, तुम रो क्यों रही हो?
<laughs> कुछ नहीं, मैं ठीक हूँ।
लग तो नहीं रही।
तभी उसकी नजर नैना के फोन पर गई, जिस पर रीसेंट कॉल्स खुली हुई थी। उनमें प्रियल का नाम लिखकर आ रहा था। प्रखर को समझने में देर नहीं लगी कि क्या हुआ होगा।
समझ गया, प्रियल ने कुछ कहा है। देखो नैना, प्रियल इस वक्त बहुत बुरे हालातों से गुजर रही है, शायद इसीलिए तुम्हें गलत समझ रही है। जैसे ही वो खुद को संभाल लेगी, उसे भी तुम्हारी सच्चाई नजर आने लगेगी।
नैना को प्रखर की बातों से बहुत हिम्मत मिली और वो उसके गले लग गई। इतने दिनों से इतना कुछ उसने मन में दबाया हुआ था, पर आज प्रखर के गले लगकर उसे बहुत हिम्मत महसूस हुई। प्रखर को भी आज काफी अलग सा महसूस हुआ। इतने दिन से वो कुछ कह नहीं रहा था, पर अंदर ही अंदर बहुत परेशान था और प्रियल को बहुत मिस भी कर रहा था, पर आज उसे भी बहुत सुकून मिल रहा था। कुछ देर तक दोनों यूं ही गले लगे रहे। तभी अचानक से नैना उससे अलग हो गई। I am sorry.
It's okay, मुझे बुरा नहीं लगा, बल्कि ना जाने क्यों एक सुकून सा मिला।
नैना प्रखर की तरफ हैरानी से देखने लगी। प्रखर बिना कुछ कहे वहां से चला गया। उस दिन के बाद से प्रखर के बिहेवियर में काफी बदलाव आ गया, जो नैना के साथ साथ घर के बाकी लोगों ने भी महसूस किया। वो नैना की बहुत केयर करने लगा और उसे ऐसा करके खुशी महसूस होने लगी। उसे ऐसा करता देखकर जहां एक तरफ अनुज को बहुत खुशी हो रही थी, वहीं रीना और नीता का खून जल रहा था और रजत उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। दूसरी तरफ प्रियल ने अपनी जॉब छोड़ दी थी और फिर किसी दूसरी कंपनी में जॉब स्टार्ट कर दी थी। उसने नैना और प्रखर दोनों से अपने सारे रिश्ते तोड़ लिए थे। यहाँ तक कि सुभाष और रेखा से भी कह दिया था कि अगर उन्होंने नैना से कोई भी रिश्ता रखने की कोशिश करी तो वो उसका मरा मुंह देखेंगे। एक दिन नैना अपने रूम में बैठकर बुक पढ़ रही थी, तभी प्रखर ऑफिस से वापस आया। उसके हाथ में एक पैकेट था।
नैना, ये तुम्हारे लिए।
हाँ,
मेरे लिए? क्या है ये?
साड़ी। मैं सोच रहा था कि क्यों ना आज हम लोग कहीं बाहर डिनर पर चलें, तो मैं चाह रहा था कि तुम ये पहनो, अगर तुम्हें सही लगे तो।
नैना ने प्रखर की बात का कोई जवाब नहीं दिया, जिसे देखकर प्रखर थोड़ा उदास हो गया।
It's okay नैना, अगर तुम नहीं जाना चाहती तो कोई बात नहीं।
ये कहकर प्रखर वहां से जाने लगा। तभी नैना बोली,
मैं अभी रेडी होकर आती हूँ।
नैना के मुंह से ये शब्द सुनकर प्रखर बहुत खुश हो गया। थोड़ी देर में नैना रेडी होकर प्रखर के सामने आई। वो बहुत खूबसूरत लग रही थी, जिस वजह से प्रखर उस पर से अपनी नजरें नहीं हटा पा रहा था।
तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो नैना।
उसकी बात सुनकर नैना ने हल्का सा मुस्कुरा दिया। वो दोनों डिनर के लिए निकल गए और एक बहुत अच्छे से रेस्टोरेंट में पहुंचे।
नैना, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ।
कहिए ना।
मैं जानता हूँ नैना कि ये हमारी शादी जिन हालातों में हुई उस वजह से हमारा रिश्ता बाकी सबसे बहुत अलग है। हमारा रिश्ता हमारी खुशी से नहीं बल्कि मजबूरी से जुड़ा हुआ है।
पर
पर अब मैं इस रिश्ते से मजबूरी शब्द हटाना चाहता हूँ और एक नई शुरुआत करना चाहता हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं मैं तुम्हें पसंद करने लगा हूँ।
प्रखर के मुंह से ये शब्द सुनकर नैना हैरान रह गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो प्रखर की बात का क्या जवाब दे। नैना को चुप देखकर प्रखर बोला,
कोई जबरदस्ती नहीं है नैना, तुम आराम से इसके बारे में सोचो और हाँ, आखिरी फैसला तुम्हारा ही होगा।
प्रखर ने मुस्कुराते हुए कहा। थोड़ी देर में दोनों घर के लिए निकल गए। अगली सुबह नैना के उठने से पहले प्रखर उठ गया और ऑफिस चला गया। थोड़ी देर में नैना सोकर उठी और प्रखर को कमरे में ना पाकर उसने सोचा,
ये प्रखर कहाँ चले गए?
तभी उसे रात वाली बात याद आई। उसके दिमाग में बस प्रखर की बातें घूम रही थी। उसे प्रखर का अपने लिए कंसर्न और स्टैंड लेना सब याद आ रहा था। वो घर के मंदिर में गई और भगवान के सामने हाथ जोड़कर खड़ी हो गई।
हम जो अपनी जिंदगी में चाहें और वैसा ही हो ये ज़रूरी नहीं। मैंने जिससे प्यार किया और अपनी सारी ज़िंदगी जिसके साथ बितानी चाहिए उससे हमेशा के लिए दूर हो गई। मेरा रिश्ता उसी के बड़े भाई के साथ जुड़ गया। शायद यही ज़िंदगी है और यही है मेरी किस्मत। अगर मेरी किस्मत में यही लिखा है तो मैं उसे ठुकराऊंगी नहीं, बल्कि पूरे दिल से अपनाऊंगी। मैं अपने और प्रखर के रिश्ते को दिल से अपनाकर कामयाब बनाऊंगी। बस भगवान मुझे आशीर्वाद दीजिएगा।
ये कहकर जैसे ही नैना पीछे मुड़ी तो उसके सामने रजत खड़ा हुआ था, जिसकी आंखों में आंसू और होठों पर मुस्कान थी। वो नैना के पास आया।
तुमने जो फैसला लिया है नैना, वो बिल्कुल सही है। शायद हमारी किस्मत में एक होना नहीं लिखा था, इसलिए ये सब हुआ। पर मैं खुश हूँ कि तुमने सिर्फ अपने बारे में ना सोचकर मेरे भाई के बारे में भी सोचा, जो तुम्हें पसंद करने लगा है।
नैना बस रजत को देखे जा रही थी।
मैंने भी एक फैसला लिया है कि मैं आगे की पढ़ाई अब यहाँ रहकर नहीं बल्कि बैंगलोर जाकर पूरी करूंगा। मैं अभी ही निकल रहा हूँ। इतने दिनों से तुम्हें बताने का मौका ही नहीं मिल पाया था। Take care and all the best. तुम जहाँ रहो, जिसके साथ रहो, हमेशा खुश रहो।
ये कहकर रजत वहां से चला गया। नैना ने अपने आंसू पोंछे और प्रखर को फोन मिलाया। हेलो प्रखर।
हाँ नैना बोलो, क्या हुआ?
आज आप कितने बजे तक घर आएंगे?
थोड़ा टाइम लग जाएगा। क्यों, कोई काम है क्या?
नहीं, बस आपकी पत्नी को आपके आने का इंतजार रहेगा, इसलिए जल्दी आने की कोशिश करिएगा। नैना के मुंह से ये सुनकर प्रखर की खुशी का ठिकाना नहीं रहा और वो बोला,
अब तो मुझसे भी यहाँ नहीं रहा जाएगा, इसलिए मैं भी बस अभी निकल रहा हूँ।
नैना ने मुस्कुराते हुए फोन डिस्कनेक्ट कर दिया और प्रखर का इंतजार करने लगी। वो एक अच्छी सी साड़ी पहनकर तैयार हो गई। प्रखर से बात हुए काफी देर हो गई थी, पर अभी तक वो आया नहीं था। अरे ये प्रखर कहाँ रह गए? वो ये सब सोच ही रही थी कि तभी उसके पास प्रखर का फोन आया। हेलो प्रखर। दूसरी तरफ से एक आदमी की आवाज आई।
हेलो।
नैना किसी दूसरे आदमी की आवाज सुनकर थोड़ा सक पकाई और बोली, जी जी आप कौन?
ये जिनका भी फोन है उनका एक्सीडेंट हो गया है और कार नदी में गिर गई है।
ये सुनते ही नैना के हाथ से फोन छूट गया और वो जमीन पर गिर पड़ी। ये कैसी विडंबना थी एक हंसती खेलती लड़की की जिंदगी की। पहले जिससे प्यार किया उसे हालातों ने दूर कर दिया और जब किस्मत के लिखे को अपनाना चाहा तो किस्मत ने ही अपना पासा पलट लिया। क्या होगा नैना की जिंदगी का? आखिर अब किस्मत उसकी जिंदगी किस ओर ले जाएगी? इन सारे सवालों के जवाब जानने के लिए आपको देखना होगा जो खायी थी कसम वो निभाई नहीं कहानी का सीजन टू, जो बहुत जल्द हमारे चैनल Love City पर आने वाला है। आपको हमारी कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। Thanks for watching.
देखिए आप लोग फिक्र मत कीजिए, हमारी टीम आपके बेटे को ढूंढने की पूरी कोशिश कर रही है। गाड़ी ब्रिज से नदी में गिर जाने की वजह से ढूंढने में वक्त लग रहा है। हमें डर है कि कहीं वो बह ना गई हो।
ये सुनकर नैना शॉक्ड रह गई।
ऐसा मत कहिए इंस्पेक्टर साहब, उस गाड़ी में मेरा बेटा है।
एक पिता के दर्द को समझते हुए इंस्पेक्टर चुप हो गए। काफी देर ढूंढने के बाद इंस्पेक्टर की टीम के एक आदमी ने उन्हें फोन पर इन्फॉर्म किया कि प्रखर की कार मिल गई है, पर उसमें प्रखर नहीं है।
क्या हुआ इंस्पेक्टर? मेरे बेटे के बारे में कुछ पता चला? वो ठीक तो है ना? हमें कार तो मिल गई है, पर
पर क्या इंस्पेक्टर?
आपके पति उसमें नहीं है। संभावनाएं बताई जा रही हैं कि या तो उन्हें कोई जानवर खा गया या वो नदी में बह गए हैं।
इंस्पेक्टर की बात सुनकर नैना सन्न रह गई और वहीं गिर गई। नैना की हालत देखकर अनुज उसे संभालने लगे।
संभालो खुद को बेटा, आप ऐसी बात कैसे कह सकते हैं? क्या सबूत है आपके पास? मैं आपकी तकलीफ समझ सकता हूँ, पर आप खुद ही सोचिए कि वो ऐसी हालत में कहाँ जा सकते हैं और पानी में इतनी देर क्या कोई जिंदा रह सकता है?
इंस्पेक्टर की बात सुनकर अनुज ने अपना सर पकड़ लिया। थोड़ी देर में इंस्पेक्टर और रेस्क्यू टीम वहां से चली गई और अनुज नैना को लेकर घर आ गए। घर पर नीता इधर से उधर चक्कर काट रही थी। अनुज को देखते ही वो भागकर उनके पास आई।
क्या हुआ? और प्रखर प्रखर कहाँ है?
नीता दरवाजे की तरफ देखने लगी। अनुज की आंखों में आंसू आ गए और वो फपक फपक कर रोने लगे। अनुज को ऐसे रोते देखकर नीता उन्हें देखने लगी।
क्या हुआ? आप ऐसे क्यों रो रहे हो?
अनुज ने अपना मन कड़ा करके नीता को प्रखर के बारे में सारी बात बताई, जिसे सुनकर वो बिल्कुल पागल सी हो गई। उसे संभाल पाना बहुत मुश्किल हो रहा था। रीना रोते हुए उसे उसके कमरे में ले गई। वहीं नैना पत्थर सी खड़ी हुई थी। उसकी ऐसी हालत देखकर अनुज ने उसके सर पर हाथ रखा और उसे सोफे पर बिठा दिया। अनुज ने हिम्मत जुटाकर सुभाष और रेखा और बैंगलोर में रजत को इस बारे में इन्फॉर्म किया। अपने भाई के बारे में सुनकर रजत के होश उड़ गए और वो तुरंत वापसी के टिकट देखने लगा। रात में नैना कमरे में बेड पर बेसुध सी बैठी हुई थी।
क्यों न बोले मुझसे मोहन, क्यों है रूठे रूठे मोहन यूं, कैसे मनाओ है कैसे मनाओ, उन बिन कटे न रहना, उन बिन आवे न एक पल चैना, उन बिन जियो तो कैसे मैं जियो। बहे नैना भरे मोरे नैना, झरे मोरे नैना, मोहे नैना सुन नहीं कहना, बहे मोरे नैना।
अगले दिन प्रखर की आत्मा की शांति के लिए घर पर शांति पाठ रखवाया गया। सब लोग एक एक करके प्रखर की तस्वीर पर फूल चढ़ा रहे थे। तभी रोते हुए रेखा ने पत्थर सी बैठी नैना को पकड़ा।
चलो नैना, प्रखर की तस्वीर पर फूल चढ़ा दो चलकर।
रेखा ने नैना के हाथ में फूल पकड़ाए और जैसे ही वो प्रखर की तस्वीर की तरफ फूल चढ़ाने लगी, तभी किसी ने उसके हाथ मारा, जिससे सारे फूल उछल गए। सबने चौंक कर देखा तो वहां गुस्से में लाल नीता खड़ी थी।
मनहूस!
ये कहकर नीता ने नैना को धक्का दे दिया, जिससे वो जमीन पर गिर पड़ी। नीता को ऐसा करते देखकर अनुज गुस्से में उसके पास आए।
तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया नीता? ये तुम क्या कर रही हो?
बस अब अगर आपने एक भी शब्द कहा तो अपने बेटे के साथ साथ अपनी पत्नी का भी मरा हुआ मुंह देखेंगे। अगर आज हमारा बेटा इस दुनिया में नहीं है तो उसकी जिम्मेदार सिर्फ ये मनहूस लड़की है। कहा था ना मैंने आपसे कि निकाल दो इसे घर से बाहर, पर तब आपने मेरी एक भी नहीं सुनी। देख लिया नतीजा, आज हम अपने बेटे को खो बैठे हैं।
ये कहकर नीता जोर जोर से रोने लगी।
नीता, तुम ये सब क्या बोल रही हो? जो कुछ भी हुआ उसमें नैना का क्या कसूर है? मत भूलो कि सबकी जिम्मेदार तुम।
बस करिए आप, आपको आज तक मेरे सिवा कोई और गलत लगा भी है क्या? आप मेरी ये बात कान खोल कर सुन लीजिए, इस मनहूस को मैं अपने घर पर नहीं रहने दूंगी।
ये कहकर नीता ने नैना का हाथ पकड़ा और खींचते हुए घर के दरवाजे से बाहर धकेल दिया। नैना गिरने ही वाली थी कि तभी किसी ने उसे पकड़ लिया। उसने सामने देखा तो वहां रजत खड़ा हुआ था। रजत अपनी माँ की ये हरकत देखकर हैरान था।
माँ, ये क्या कर रही हो? नैना, तुम ठीक तो हो ना?
नैना ने कोई जवाब नहीं दिया। तभी वहां नीता आई और रजत को नैना से दूर करते हुए उसका हाथ अपनी तरफ खींच लिया।
खबरदार जो रजत के पास आने की कोशिश भी करी तो मेरे एक बेटे को तो खा चुकी है, अब दूसरे पर तेरी नजर पड़ने नहीं दूंगी, और तेरा चाल चलन तो वैसे भी अच्छा नहीं है।
नीता की ये बात सुनकर एक पल को सब सकपका गए। तभी रेखा नैना के पास आई।
बस कीजिए बहन जी, बहुत बोल चुकी आप। मानती हूँ आपको अपने बेटे के जाने का दुख है, पर इसका मतलब ये नहीं कि आप मेरी बेटी के साथ जैसा चाहे वैसा सलूक कर सकती है। आप क्या इसे घर से बाहर निकालेंगी? मैं खुद अपनी बेटी को लेकर यहाँ से जा रही हूँ।
ये कहकर रेखा नैना का हाथ पकड़कर उसे वहां से ले गई। उनके पीछे पीछे प्रियल और सुभाष भी चले गए। रेखा घर पहुंचकर नैना को उसके कमरे में ले जाने लगी। तभी उसकी नजर वहीं खड़ी प्रियल पर पड़ी।
प्रियल, नैना के लिए जरा पानी ले आओ।
पर प्रियल वैसी की वैसी ही खड़ी रही।
क्या हुआ, तुम जा क्यों नहीं रही?
माँ, हालातों की वजह से आप इसे यहाँ लेकर आई हैं तो मैंने कुछ नहीं कहा, पर अगर आपको लगता है कि मैं इसे सीने से लगाऊंगी तो सॉरी, इसने मेरे साथ जो कुछ भी किया उसके बाद ये मुझसे नहीं हो पाएगा। इसने न सिर्फ मुझसे मेरा प्यार छीना बल्कि ऐसी परिस्थिति में लाकर खड़ा कर दिया जहां मुझे उसके जाने के आंसू भी लोगों से छुप छुप कर बहाने पड़ रहे हैं।
ये कहकर प्रियल आंखों में आंसू भरे वहां से चली गई। वहीं नैना, उसे तो जैसे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा था, वो बस बुत बनी खड़ी थी।
हे भगवान, आपने ऐसा क्यों किया? हमसे ऐसी कौन सी गलती हो गई थी जिसका आपने हमें यह सिला दिया कि आज मेरी दोनों बेटियां दुखी है।
दूसरी तरफ रजत प्रखर की तस्वीर के सामने गया। अपने भाई की हार चढ़ी तस्वीर देखकर उसके आंसू नहीं रुक रहे थे। उसने प्रखर की तस्वीर पर फूल चढ़ाए और सीधा अपने कमरे में चला गया। थोड़ी देर में वहां मौजूद बाकी लोग भी चले गए। शाम को अनुज सोफे पर बैठे कुछ सोच रहे थे, तभी वहां रजत आ गया।
क्या हुआ पापा, आप यहाँ ऐसे क्यों बैठे हैं? कुछ नहीं बेटा, बस नैना के बारे में सोच रहा था। मुझे इसकी चिंता हो रही है। इतनी कम उम्र में और इतने से वक्त में उसने कितने दुख देख लिए, जबकि उसका तो इन सब चीजों से कोई लेना देना भी नहीं था।
रजत ने अनुज की बात का कोई जवाब नहीं दिया और नैना के बारे में सोचने लगा।
रजत, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ, कहिए ना। रजत बेटा, मैं तुम्हारे और नैना के रिश्ते के बारे में सब कुछ जानता हूँ।
अनुज के मुंह से अचानक ये बात सुनकर रजत चौंक गया और अपनी नजरें चुराने लगा।
पापा, वो सब भाई और नैना की शादी से पहले की बातें थी, अब उनका कोई मतलब नहीं है। पर मैं चाहता हूँ कि जो रिश्ता तब हालातों की वजह से नहीं जुड़ पाया था वो अब जुड़ जाए। ये आप क्या कह रहे हैं पापा? आप ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं? भाई को गए हुए अभी दो दिन भी नहीं हुए और आप उसकी पत्नी का नाम मेरे साथ जोड़ रहे हैं। मैं क्या गलत कह रहा हूँ बेटा? प्रखर सिर्फ तुम्हारा भाई ही था क्या? मेरा बेटा नहीं था? जितना दुख तुम्हें उसके जाने का है उतना ही दुख मुझे भी है। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि उसकी अमानत मैं ऐसे हाथों में सौंपूं जो उसे संभाल ले और इस दुनिया की बुरी नजर और कड़वी बातों से बचा ले। पापा प्लीज, मैं इस बारे में कोई बात नहीं करना चाहता। ऐसा सोचकर ही मुझे अंदर से बहुत गिल्ट फील हो रहा है। आप दोबारा ये बात मत कीजिएगा।
ये कहकर रजत वहां से चला गया। वहीं रात में प्रियल ने अपनी साइड टेबल की ड्रॉर खोलकर उसमें से एक डायरी निकाली जिसमें प्रखर की एक बहुत छोटी सी तस्वीर रखी हुई थी। प्रियल ने उसे हाथ में पकड़ा और रोने लगी।
तुम इस तरह से चले जाओगे प्रखर, मैंने कभी नहीं सोचा था। और मेरी सिचुएशन तो देखो, मैं अपना दर्द किसी के सामने जाहिर भी नहीं कर सकती, बस अंदर ही अंदर घुट रही हूँ। जब भी नैना को देखती हूँ तो मेरे सारे घाव हरे हो जाते हैं। उसका मेरी नजरों के सामने रहना मुझे हर पल तुम्हारी कमी महसूस कराता है प्रखर। <laughs>
ये कहकर प्रियल प्रखर की तस्वीर सीने से लगाकर रोने लगी। वहीं दरवाजे पर नैना ने प्रियल की सारी बात सुन ली। उसकी आंखों में आंसू थे। वो चुपचाप घर से बाहर निकल गई।
मैंने अनजाने में तुम्हारा और बहुत से लोगों का दिल दुखाया है, पर अब और नहीं। मैं तुम सबकी जिंदगी से बहुत दूर चली जाऊंगी ताकि मेरी परछाई भी तुम लोगों पर ना पड़े।
ये कहकर नैना वहां से चली गई। वो बस सुनसान सड़क पर चले जा रही थी। वो कहाँ जा रही थी उसे खुद कुछ नहीं पता था। वो घर से दूर निकल आई थी। तभी वहां जीप से कुछ लड़के आ गए। वो शराब के नशे में धुत थे। उनमें से एक की नजर नैना पर पड़ी।
अबे वो देख, क्या मस्त आइटम जा रहा है। हाँ बे, मौका भी है, नशा भी है और अब तो माशूका भी है, तो क्यों ना इस रात को और भी हसीन बनाया जाए।
ये कहकर उन लड़कों ने नैना के पास अपनी जीप रोक दी।
अरे मैडम, इतने रात में कहाँ जा रही है? चलिए हम लोग छोड़ देते हैं।
नैना उन लड़कों को देखकर घबरा गई और बिना कुछ बोले तेज कदमों से आगे बढ़ने लगी।
अरे जवाब तो दीजिए, ऐसी भी क्या नाराजगी? वैसे भी खूबसूरत जनानियों का यूं रात में अकेले घर से बाहर निकलना खतरे से खाली नहीं है।
तुम लोग जाओ यहाँ से, वरना मैं शोर मचाऊंगी।
अरे इसके मुंह में तो जबान है, हम तो समझ रहे थे कि गूंगी है। चलो मैडम शोर मचाओ।
नैना बिना जवाब दिए भागने लगी। तभी उन लड़कों ने अपनी गाड़ी तेज कर ली और एक लड़के ने उतरकर नैना को जबरदस्ती जीप में बैठा लिया।
छोड़ो मुझे, छोड़ो!
उन लड़कों ने जीप बढ़ा दी और नैना को जबरदस्ती अपने साथ ले जाने लगे। वो लोग उसे लेकर काफी आगे निकल आए थे। तभी अनुज की बातों से परेशान रजत भी कार लेकर घर से निकला हुआ था। उसकी नजर चिल्लाती हुई जीप में बैठी नैना पर पड़ी, जिसके मुंह पर वो लड़का बार बार अपना हाथ रख रहा था।
ये नैना कहाँ?
उसने तुरंत अपनी कार जीप के पीछे लगा ली और उसका पीछा करने लगा। उसने जीप को ओवरटेक करके उसका रास्ता ब्लॉक कर दिया, जिससे जीप झटके से रुक गई।
कौन है बे?
रजत गुस्से से गाड़ी से बाहर आया। रजत को देखकर नैना की जान में जान आई। रजत बेतहाशा गुस्से में उस लड़के की तरफ बढ़ा और उसे घसीटकर एक थप्पड़ मारा, जिससे वो जमीन पर गिर गया।
तेरी इतनी हिम्मत, और तू है कौन? इसका आशिक?
रजत ने बिना जवाब दिए फिर उसे थप्पड़ मारा। तभी दूसरे लड़के ने उस पर हमला कर दिया। रजत ने उन दोनों को मारकर वहां से भगा दिया। नैना डरी सहमी सी खड़ी सब देख रही थी। रजत भागकर उसके पास आकर बोला,
नैना तुम ठीक तो हो ना?
नैना ने हाँ में सिर हिलाया और तभी उसे बेहोशी आने लगी और वो गिरने लगी। रजत ने तुरंत उसे संभाला।
नैना तुम ठीक तो हो ना? क्या हुआ तुम्हें?
रजत ने तुरंत नैना को अपनी गोद में उठाकर अपनी कार में बैठा दिया और हॉस्पिटल के लिए निकल गया। हॉस्पिटल में डॉक्टर ने नैना को चेक किया।
स्ट्रेस और वीकनेस की वजह से बेहोश हो गई हैं। हम इन्हें ग्लूकोज चढ़ा रहे हैं और आज रात के लिए एडमिट भी कर रहे हैं।
रजत ने हाँ में सिर हिलाया और नैना के बगल में पड़े स्टूल पर बैठ गया। पूरी रात यूं ही बीत गई और सुबह नैना को होश आया। खुद को हॉस्पिटल में देखकर वो चौंक गई और रजत की तरफ देखने लगी। किस दिशा में जाएगी अब नैना की जिंदगी, क्योंकि किस्मत को तो उसका घर छोड़ना भी रास नहीं आया और वापस से उसे उन्हीं लोगों के बीच ले आई। आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए Jo khayi Thi Kasam Wo Nibhayi Nai कहानी का अगला भाग, सिर्फ अपने फेवरेट चैनल Love City पर। Thanks for watching.
मैं मैं यहाँ कैसे आई?
तुम बेहोश हो गई थी नैना, इसलिए मैं तुम्हें यहाँ हॉस्पिटल लेकर आ गया। डॉक्टर ने कहा है कि स्ट्रेस और वीकनेस की वजह से तुम्हें चक्कर आ गया था, जिस वजह से तुम्हें ग्लूकोज भी चढ़ाया गया है और एक रात के लिए एडमिट कर लिया है।
नैना उठकर जाने लगी।
कहाँ जा रही हो नैना?
मुझे जाना है। उसने जैसे ही दो कदम बढ़ाए, उसके पैर लड़खड़ा गए। वो गिरने ही वाली थी कि तभी रजत ने उसे पकड़ लिया।
ये क्या कर रही हो तुम नैना? तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। ऐसा करने से तुम्हारी तबीयत और बिगड़ सकती है।
बिगड़ती है तो बिगड़ जाए, वैसे भी जिंदा कौन रहना चाहता है? हर किसी के ऊपर बोझ ही तो हूँ मैं।
ये तुम क्या कह रही हो? और तुम कब से ऐसी निराशावादी बातें करने लगी नैना? तुम तो ऐसी नहीं थी।
जो नैना ऐसी बातें नहीं करती थी वो कोई और थी, वो सपनों की जिंदगी जीती थी और आज जो तुम्हारे सामने खड़ी है उसने असली जिंदगी देखी है। रजत से नैना की ऐसी हालत देखी नहीं जा रही थी, पर वो कर भी क्या सकता था।
अच्छा ये सब छोड़ो और चुपचाप लेट जाओ, इस वक्त तुम्हें आराम की जरूरत है, कोई बहस नहीं। भाई भी तुम्हें ऐसी हालत में देखकर खुश नहीं होंगे।
प्रखर का जिक्र सुनकर नैना कुछ बोल नहीं पाई और चुपचाप बेड पर लेट गई। थोड़ी देर में उसकी आंख लग गई, पर उसकी आंखों के किनारे से आंसू बह रहे थे। शायद वो कुछ सोच रही थी। रजत बस उसके बगल में पड़े स्टूल पर बैठा उसे देखे जा रहा था। सुबह हो चुकी थी। रेखा जब नैना के कमरे में उसे जगाने आई तो उन्हें वहां नैना नहीं दिखी।
ये नैना कहाँ चली गई? शायद नहाने गई होगी।
रेखा ने बाथरूम में चेक किया पर नैना वहां नहीं थी। रेखा उसके कमरे से बाहर आ गई।
नैना, नैना!
रेखा की आवाज सुनकर सुभाष और प्रियल वहां आ गए।
क्या हुआ रेखा?
आपने नैना को देखा क्या? वो कमरे में नहीं है।
तुम परेशान मत हो, यहीं कहीं होगी।
वो लोग आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी वहां अनुज आ गए।
अरे भाई साहब, आप इतनी सुबह यहाँ? सब ठीक तो है ना? जी सब ठीक है। आ, माफ कीजिएगा, ऐसे बिना बताए चला आया। आ, वो नैना बेटी से मिलने का मन हो रहा था। आ, कहाँ है वो?
नैना का नाम सुनकर सबके चेहरे उतर गए और किसी ने उन्हें कोई जवाब नहीं दिया।
नैना सुबह से घर में नहीं दिख रही है, पता नहीं कहाँ है।
नहीं दिख रही मतलब? आपने उसका फोन ट्राई किया? आ, मैं भी उसे कॉल करता हूँ।
ये कहकर अनुज ने नैना का फोन नंबर डायल किया तो उसका फोन घर में ही बजने लगा।
नैना का फोन तो घर पर ही बज रहा है, वो अपना फोन भी लेकर नहीं गई है।
इसका तो हमेशा का यही है, हमें परेशान करने में तो इसे मजा आता है।
चुप करो प्रियल, कम से कम इस वक्त तो नैना के लिए ऐसी बातें मत करो।
अनुज को प्रियल की नैना के लिए चिढ़ साफ नजर आ रही थी और वो इसकी वजह भी जानते थे। दूसरी तरफ हॉस्पिटल में नैना को डिस्चार्ज मिल गया और रजत नैना को लेकर हॉस्पिटल के बाहर आ गया। नैना दोबारा से जाने लगी।
कहाँ जा रही हो नैना?
पता नहीं, पर यहाँ से दूर।
कहीं नहीं जाओगे तुम, बल्कि मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़कर आऊंगा।
मैं घर नहीं जाऊंगी और प्लीज अब तुम यहाँ से जाओ। वैसे भी मैं अपनी जिंदगी में क्या करती हूँ और क्या नहीं, इससे तुम्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए।
क्यों नैना, मुझे क्यों मतलब नहीं होना चाहिए? माना कि एक रिश्ता अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाया, इसका मतलब ये तो नहीं है कि तुम किसी भी तकलीफ में हो और मुझे कोई फर्क ही ना पड़े।
बस रजत, अगर तुम ये सोच रहे हो कि जो कुछ भी हुआ उसके बाद चीजें फिर से वैसी हो सकती है जैसी एक वक्त पर हुआ करती थी, तो तुम बिल्कुल गलत हो। ऐसा कभी नहीं होगा। माना मेरी और प्रखर की शादी मजबूरी में हुई थी, पर मैं उन्हें अपने पति के रूप में स्वीकार कर चुकी थी और
<laughs> इतना ही समझ पाई तुम मुझे नैना। मेरे भाई की पत्नी हो तुम, उस भाई की जिसे मैं बहुत प्यार करता था और जो आज हमारे बीच में नहीं है, तुम उसकी अमानत हो जिसके बारे में मैं ऐसा कभी सोच भी नहीं सकता।
नैना को अपनी कही बात पर शर्मिंदगी महसूस हुई। मेरा तुम्हें दुख पहुंचाने का कोई इरादा नहीं था।
चलो मैं तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ देता हूँ।
मैं उस घर में नहीं जाना चाहती। मेरे वहां रहने से प्रियल दीदी दुखी रहती है। मुझे देखकर उनके जख्म हरे हो जाते हैं। तुम जाओ, मैं देख लूंगी कि मुझे कहाँ जाना है। नैना को अपनी कही बात पर शर्मिंदगी महसूस हुई। रजत ने बिना कुछ बोले कार निकाली और नैना के सामने का दरवाजा खोल दिया। कोई रास्ता न नजर आने की वजह से नैना चुपचाप कार में बैठ गई। रजत कार बढ़ाने ही वाला था कि तभी उसके पास अनुज का फोन आया।
हेलो रजत, कहाँ हो तुम? क्या हुआ, आप इतना परेशान क्यों हैं? बेटा वो नैना पता नहीं कहाँ चली गई है, मिल नहीं रही है। मैं उसी के घर पर हूँ। नैना मेरे साथ है पापा। क्या नैना तुम्हारे साथ है?
अनुज की ये बात सुनकर रेखा, सुभाष और प्रियल हैरान रह गए।
आप सबको लेकर घर आ जाइए, आगे की बात मैं आपको वहीं आकर बताता हूँ।
ये कहकर रजत ने फोन डिस्कनेक्ट कर दिया। अनुज के फोन रखते ही प्रियल चिढ़ते हुए बोली, इस लड़की ने तमाशा बनाकर रखा है। अगर कहीं जाना भी था तो बताकर नहीं जा सकती थी क्या? इस तरह से जाने का क्या मतलब है?
बस करो प्रियल, तब से देख रहा हूँ तुम नैना के लिए कुछ ना कुछ बोले ही जा रही हो। अरे कम से कम इस वक्त उसकी स्थिति तो देखो, वो किन हालातों से गुजर रही है।
जैसा दूसरों के साथ करेगी वैसा ही फल तो मिलेगा। अपने कर्मों का फल भुगत रही है। अनुज ने प्रियल की बात सुन ली और बोले,
प्रियल बेटा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है अकेले में।
मुझसे? अनुज ने हाँ में सिर हिलाया और घर से बाहर गार्डन में चले गए। प्रियल भी उनके पीछे पीछे चली गई। कहिए अंकल, क्या बात करना चाहते थे आप मुझसे?
मैंने सोचा था कि ये बात किसी के सामने ना आए और चीजें सुधर जाएं, पर तुम्हारा नैना के लिए रवैया देखकर मुझे तुम्हें ये बात बतानी ही पड़ेगी।
क्या कहना चाहते हैं अंकल आप?
तुम जिस बात को लेकर नैना से इतना नाराज हो, उसमें नैना की कोई गलती नहीं है। वो बेकसूर है, उसने तुम्हें किडनैप नहीं कराया था।
ये आप क्या कह रहे हैं? अगर नैना ने नहीं करवाया था तो फिर किसने करवाया था?
<sighs> नीता ने।
नीता का नाम सुनकर प्रियल शॉक्ड रह गई। तभी अनुज ने प्रियल को नीता और उसकी करतूत के बारे में सब बता दिया, जिसे सुनकर वो हैरान रह गई। <laughs> आंटी ने ये सब क्यों किया अंकल? माना मैं उन्हें नापसंद थी, पर वो बहन के साथ ऐसा बर्ताव क्यों कर रही है? उसने उनका क्या बिगाड़ा है? <laughs>
पता नहीं बेटा, आखिर वो क्या चाहती है। बस तुमसे एक ही गुजारिश है मेरी कि ये बात अगर हो सके तो किसी को मत कहना। मैं नहीं चाहता कि अब और प्रॉब्लम्स बढ़े, और नैना का ख्याल रखना।
मेरी नैना बेकसूर है। मैं अपने गुस्से में इतनी अंधी हो गई थी कि अपनी छोटी बहन का दुख, उसकी तकलीफ ही दिखना बंद हो गई। कहाँ है वो? प्लीज मुझे उसके पास ले चलिए। अनुज ने हाँ में सिर हिलाया और दोनों अंदर आ गए। सुभाष और रेखा के साथ अनुज अपने घर के लिए निकल गए। दूसरी तरफ रजत नैना को लेकर अपने घर के बाहर पहुंचा। नैना को रजत की कार से उतरता देख आस पड़ोस की औरतें नैना को बहुत अजीब नजरों से देखने लगी और आपस में बातें भी करने लगी।
देखो तो जरा, ये सुबह सुबह अपने देवर के साथ कहाँ से आ रही है, जबकि इसकी सास ने तो इसे घर से बाहर निकाल दिया था।
सुबह सुबह आ रही है, इसका मतलब सारी रात इसके साथ रही होगी। मुझे लगता है इसके इसी चाल चलन की वजह से नीता ने इसे प्रखर के जाते ही घर से बाहर निकाल दिया। सुनने में तो ये भी आया है कि प्रखर की शादी इसकी बड़ी बहन से होने वाली थी, पर इसने अपनी बहन को गायब करवाकर खुद शादी कर ली। राम राम राम, भगवान ही बचाए ऐसी लड़कियों से। इतने कांड करके घर में आई और घर का बेटा ही खा गई।
नैना को उन औरतों की बातें तीर की तरह चुभ रही थी और रजत को बहुत गुस्सा आ रहा था ये सब सुनकर। रजत उन औरतों की तरफ मुड़ने ही वाला था कि तभी वहां नीता रीना के साथ आ गई। नीता ने खिड़की से रजत और नैना को देख लिया था।
तू यहाँ क्या कर रही है, वो भी मेरे बेटे के साथ? निकल यहाँ से, मैं तेरा मनहूस साया अब दोबारा अपने घर पर नहीं पड़ने दूंगी।
ये कहकर नीता नैना की तरफ बढ़ने लगी, तभी रजत ने उसे रोक दिया।
बस माँ, बहुत हो गया। उस दिन भी आपने नैना के साथ बहुत बुरा बर्ताव किया था, पर आज नहीं। आखिर नैना ने आपका क्या बिगाड़ा है जो आप उसे ऐसे ट्रीट कर रही हैं?
रजत की बात सुनकर एक औरत बोली,
देखो तो जरा कैसे बेशर्मी से अपने भाई की विधवा को नाम लेकर बुला रहा है और उसका कितना पक्ष भी ले रहा है।
आखिर क्यों पूरे मोहल्ले में हमारी बेइज्जती करवा रहे हो? क्या हमें कहीं भी मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ोगे तुम?
ये सब चीजें चल ही रही थी कि तभी वहाँ अनुज, रेखा, सुभाष और प्रियल के साथ आ गए। प्रियल ने आते ही नैना को गले लगा लिया। ये देखकर नैना के साथ साथ सब चौंक गए। नैना ने भी प्रियल को गले से लगा लिया।
I am sorry नैना, मैंने तेरे साथ बहुत बुरा बर्ताव किया, वो भी तब जब तुम बहुत दुखी थी। बिना बताए कहाँ चली गई थी तुम बेटा? जानती भी हो कि हम पर क्या बीत रही थी।
नीता और रीना प्रियल का बदला हुआ रूप देखकर थोड़ा हैरान हुई और उन्होंने उसकी बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। वो दोबारा नैना से बोली,
तू अभी तक यहीं खड़ी है, निकल यहाँ से।
नीता ने नैना को एक बार फिर से धक्का देने की कोशिश की, पर रजत ने नीता का हाथ पकड़कर उसे गुस्से से देखते हुए कहा,
आप खुद एक औरत होकर एक दूसरी औरत के साथ ऐसा बर्ताव कैसे कर सकती हैं? नैना इस घर की बहू है।
मैं नहीं मानती, मेरे लिए ये सिर्फ एक मनहूस और गिरे चरित्र की लड़की है।
वहाँ मौजूद रीना नीता की माँ का समर्थन करते हुए बोली,
माँ बिल्कुल सही कह रही हैं। अरे कॉलेज में तो ये तुम पर डोरे डाला करती थी और शादी इसने प्रखर भाई से कर ली। इसने तो मेरे दोनों भाइयों को अपने आगे पीछे घुमा लिया, वो भी इतने कम वक्त में।
उसकी बात सुनकर वहाँ मौजूद सब लोग आपस में बातें करने लगे और नैना के घर वाले ये सुनकर शॉक्ड रह गए। नैना बस चुपचाप खुद के लिए होती ऐसी ओछी बातें सुन रही थी।
रीना, बात करने की तमीज भूल गई हो क्या तुम?
मैं कुछ भी गलत नहीं कह रही हूँ पापा। ये नैना रजत भाई को अपने आगे पीछे टहलाया करती थी। ये जो कहती थी भाई वही करते थे। चक्कर चलाने की कोशिश कर रही थी ये भाई के साथ।
रीना ने इतना बोला ही था कि तभी एक झन्नाटेदार थप्पड़ रीना के गाल पर आकर पड़ा और उसके गाल पर पांच उंगलियां छप गईं।
थप्पड़ के दर्द से उसकी आंखों से आंसू निकल आए और उसने चेहरा उठाकर देखा तो चौंक गई। आखिर कौन था जिसने रीना को नैना के उसके बदसलूकी करने के लिए थप्पड़ मारा था? किस दिशा में जाएगी अब नैना की जिंदगी? कैसे सामना करेगी वो दुनिया वालों की कड़वी बातों का? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए Jo khayi Thi Kasam Wo Nibhayi Nahi कहानी का अगला भाग, सिर्फ अपने चैनल Love City पर। Thanks for watching. Reena ने सर उठाकर देखा तो उसके सामने प्रियल खड़ी थी। खबरदार अगर मेरी बहन के बारे में एक और गलत शब्द निकाला तो।
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझ पर हाथ उठाने की? और तुम कब से इसकी तरफदारी करने लगी? भूल गई क्या क्या किया था इसने तुम्हारे साथ?
शट अप, झूठ बोलना बंद करो। तभी प्रियल की नजर अनुज पर पड़ी, जिसने उसे ये बात सबके सामने लाने से मना किया था। किसने क्या किया है और क्या नहीं, ये मुझे तुमसे जानने की जरूरत नहीं है, पर अगर तुमने नैना के साथ अब गलत तरीके से बर्ताव किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
ये तुम दोनों ने अपने घर का क्या तमाशा बना रखा है? चलो अंदर चलो। चलो नैना।
अपने जीते जी मैं इस लड़की को अपने घर के अंदर नहीं आने दूंगी। रजत चुपचाप खड़ा वहां जो कुछ भी हो रहा था सब देख रहा था।
देखो तो जरा कैसी है, कैसे इसकी वजह से इसके घर में लड़ाई हो रही है। एक तो त्रिया चरित्र, ऊपर से कलेशी भी।
बस करिए आप लोग, अब बंद करिए मेरी बेटी के चरित्र पर सवाल उठाना। आप लोगों के घर में बेटियां नहीं है क्या, जो किसी और की बेटी के लिए ऐसा बोल रहे हो? चलो नैना।
ये कहकर रेखा ने नैना का हाथ पकड़कर उसे कार में बिठाया। साथ ही सुभाष और प्रियल भी कार में बैठ गए और नैना को वहां से लेकर चले गए। रजत ने डिस्गस्टिंग लुक अपनी माँ और बहन को दिया और घर के अंदर चला गया। अनुज भी गुस्से में अंदर चले गए और उनके पीछे पीछे नीता और रीना भी। नीता और रीना कमरे में चले गए।
आज तो हमने उस नैना को इस घर में आने से रोक दिया, पर मुझे नहीं लगता कि हम ज्यादा दिन तक ऐसा कर पाएंगे माँ।
मेरे जीते जी वो लड़की कभी इस घर में नहीं आएगी, फिर उसके लिए चाहे मुझे कुछ भी क्यों ना करना पड़े।
पर माँ, आप करेंगी क्या?
नीता ने रीना की तरफ देखा और उसके चेहरे पर एक कुटिल मुस्कान आ गई। दूसरी तरफ नैना सबके साथ अपने घर पहुंची।
मैं सोच भी नहीं सकती थी कि प्रखर की माँ ऐसी हो सकती है। पता नहीं जब नैना उस घर में रहती थी तब वो इसके साथ कैसा व्यवहार करती होंगी।
नैना, तुम कहाँ चली गई थी इस तरह बिना बताए? मेरी वजह से तुम्हें बहुत दुख पहुंचा है दीदी। मैं नहीं चाहती कि मेरी शक्लें देखकर तुम्हारे जख्म हरे हो। अब मैं फिर से किसी के भी दुख का कारण नहीं बनना चाहती। एक पड़ेगा तुम्हें। मैंने गुस्से में कुछ कह दिया तो तुमने उसे मन में लगा लिया। कुछ वक्त की नाराजगी बचपन के प्यार पर हावी हो गई। खबरदार जो फिर से ऐसा करने के बारे में सोचा भी तो। नैना की आंखों में आंसू आ गए और वो प्रियल के गले लग गई। अपनी बेटियों के बीच की गलतफहमी मिटती देखकर रेखा और सुभाष के चेहरे पर भी एक सुकून आ गया।
भगवान का लाख लाख शुक्र है कि मेरी बेटियों के बीच की सारी गलतफहमी दूर हो गई।
प्रियल नैना को लेकर कमरे में चली गई।
दूसरी तरफ रात में हॉल के सोफे पर बैठकर रजत आज जो कुछ भी हुआ उसके बारे में सोच रहा था। तभी वहां अनुज आ गए और उसे ऐसे सोच में डूबा देखकर उसके कंधे पर हाथ रखा। रजत अपने ख्यालों से बाहर आया और उसने अपने पिता की तरफ देखा।
आज जो हुआ उसके बारे में सोच रहे हो?
रजत ने उनकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। अनुज रजत के बगल में आकर बैठ गए।
मैं जानता हूँ रजत कि तुम्हारे दिमाग में आज सुबह की बातें ही घूम रही हैं। उस दिन जो मैंने तुमसे कहा था उसके पीछे की वजह यही सब थी रजत। ऐसा नहीं है कि मैं अपने बेटे को भूल गया हूँ, पर मैं ये नहीं चाहता कि किस्मत के लिखे की सजा नैना को मिले, क्योंकि चाहे हम ये कितना भी कह लें कि जमाना बदल गया है, आज की सोसाइटी प्रोग्रेसिव सोसाइटी है जो लड़कियों को आगे बढ़ते देखना चाहती है, पर सच्चाई इससे अलग है। हम हकीकत में तो क्या, कहानियों में भी उस कहानी को ही देखना ज्यादा पसंद करते हैं जिसमें लड़की पर अत्याचार होते हो। भले ही अपने घर के सोफे पर बैठकर हम कितना ही कह लें कि पिछड़ी सोच दिखा रही है, दुनिया कहाँ की कहाँ पहुंच गई है। वो पिछड़ी सोच की कहानियां इसलिए दिखा रही हैं क्योंकि हम वही देखना चाहते हैं। At the end it's all about business. सही कह रहे हैं आप पापा। आज जो कुछ नैना के साथ हुआ, यकीन नहीं होता कि लोग किसी के साथ ऐसे कैसे पेश आ सकते हैं, जबकि वो इंसान खुद इतना दुखी है। और नैना जो एक वक्त बहुत कॉन्फिडेंट और आउटस्पोकन लड़की हुआ करती थी, मैं हैरान हूँ कि आज वो चुपचाप अपने लिए ऐसी बातें बर्दाश्त कर रही थी। उस बेचारी के साथ इतने से दिनों में इतना कुछ हो गया है जिसने उसे बिल्कुल तोड़ कर रख दिया है। उसका सारा कॉन्फिडेंस, हिम्मत सब टूट गई है। मैं तो भगवान से बस यही दुआ करता हूँ कि उसके अंदर का आत्मविश्वास दोबारा से वापस आ जाए।
अनुज ने रजत का कंधा थपथपाया और उठकर चले गए। अगले दिन प्रियल ने नैना के लिए उसका फेवरेट नाश्ता पास्ता बनाया और उसे बिठाते हुए बोली, ये टेस्ट करके बताओ कि कैसा है, पहले जैसा स्वाद है या नहीं इसमें? नैना हल्का सा मुस्कुराई और उसने पास्ता टेस्ट किया। बहुत अच्छा है। ये सुनकर प्रियल की आंखें भर आईं और उसने पास्ता की प्लेट उठा ली। ये तुम्हें अच्छा लग रहा है नैना, जबकि मैंने इसमें नमक ही नहीं डाला है। मैंने सोचा था कि तुम पहले की तरह मुझसे कहोगी कि दीदी ये बिल्कुल अच्छा नहीं बना है, प्लीज दोबारा से बना दो, पर तुम तो। नैना ने कोई जवाब नहीं दिया। तभी प्रियल की नजर घर के दरवाजे पर पड़ी, जहां रजत हाथ में कुछ पेपर्स लेकर खड़ा था। रजत तुम यहाँ आओ, अंदर आओ। रजत अंदर आ गया। तुम इस वक्त यहाँ, सब ठीक तो है ना?
हाँ सब ठीक है, मैं बस नैना और आप सबसे कुछ बात करना चाहता था।
सुभाष और रेखा भी वहां आ गए।
ये कॉलेज का एडमिशन फॉर्म है। अचानक से सब कुछ हो गया था जिस वजह से नैना थर्ड ईयर का फॉर्म नहीं भर पाई थी। मैंने भी कॉलेज में जाकर सारी सिचुएशन बताई। नैना का अच्छा एकेडमिक रिकॉर्ड होने की वजह से उसे लेट कॉलेज ज्वाइन करने की परमिशन मिल गई है। मुझे लगता है कि नैना को अपनी पढ़ाई फिर से कंटिन्यू कर लेनी चाहिए।
रजत की बात सुनकर सबके चेहरों पर मुस्कुराहट आ गई, सिवाय नैना के।
ये तुमने बिल्कुल सही बात कही है बेटा, मैं भी यही चाहता हूँ।
पर अब मैं कॉलेज नहीं जाना चाहती।
पर क्यों?
मुझे नहीं लगता कि अब मैं पढ़ाई कर पाऊंगी। लोगों ने अब तक क्या कम ताने मारे हैं जो मैं उन्हें एक और वजह दे दूं अपने ऊपर सवाल उठाने के।
नैना, तो तुम लोगों की वजह से कॉलेज नहीं जाना चाहती। एक बात बताओ, जो कुछ हुआ उसमें तुम्हारी क्या गलती थी? सब कुछ तुमने सहा और उसके बाद भी तुम्हें सुनाया गया। क्या लोगों ने एक बार भी तुम्हारे बारे में सोचा कि तुम पर क्या बीत रही है? नहीं ना? तो फिर तुम उनके डर से अपनी जिंदगी के फैसले क्यों ले रही हो? दुनिया वाले तो कुछ ना कुछ कहेंगे ही नैना, तुम जो करोगे उस पर कुछ कहेंगे। इस वजह से हम जीना तो नहीं छोड़ सकते। तुम्हें अपनी जिंदगी की जंग खुद लड़नी होगी। बस इतना याद रखना, जब भी तुम पलट कर देखोगी, हम लोगों को अपने पीछे ही खड़ा पाओगी।
नैना के पास रजत की बातों का कोई जवाब नहीं था। बाकी सबने भी नैना को समझाया और अंत में वो कॉलेज जाने के लिए राजी हो गई। रजत, जिसने बैंगलोर के कॉलेज में अपनी आगे की पढ़ाई के लिए ट्रांसफर प्रोसीजर स्टार्ट करवाया था, उसने कैंसिल कर दिया और दोबारा से कॉलेज ज्वाइन कर लिया। रजत ने घर आकर नैना के कॉलेज ज्वाइन करने की खबर अनुज को बताई, जिसे सुनकर वो भी बहुत खुश हुए। वहीं नीता और रीना का खून खौल उठा।
माँ, मुझे ये सब ठीक नहीं लग रहा है। नैना दोबारा से अपनी पुरानी जिंदगी में वापस जा रही है। मुझे डर है कि कहीं वो रजत भाई को फिर से अपने चक्कर में ना फंसा ले।
मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। नीता की नफरत उसके चेहरे पर साफ नजर आ रही थी। अगले दिन नैना कॉलेज जाने के लिए तैयार होकर बाहर आ गई, जहां रेखा, सुभाष और प्रियल उसका इंतजार कर रहे थे। ये क्या पहना हुआ है नैना, तुम ऐसे कॉलेज जाओगी? तो और क्या पहनूंगी? मन में दुख है ये जताने के लिए ये लिबास पहनना जरूरी तो नहीं। मैं तुम्हें ऐसे बिल्कुल नहीं जाने दूंगी। ये कहकर प्रियल नैना का हाथ पकड़कर उसे कमरे में ले गई और एक स्काई ब्लू कलर का सूट निकालकर उसे पहना दिया। तुम ये पहनकर कॉलेज जाओगी, समझी? पर परवर कुछ नहीं। ये कहकर प्रियल वहां से चली गई और नैना के बाहर आने का इंतजार करने लगी। थोड़ी देर में नैना वो सूट पहनकर बाहर आ गई। इतने दिनों के बाद उसे रंगों में देखकर उसके परिवार वाले बहुत खुश हुए। सुभाष नैना को लेकर कॉलेज चले गए, जहां गेट के पास रजत उनका पहले से ही इंतजार कर रहा था। नैना को इस तरह से कॉलेज में आया देखकर उसे बहुत खुशी हुई।
बेटा नैना का ध्यान रखना। Don't worry uncle.
Subhash वहां से चले गए और रजत नैना को लेकर कॉलेज के अंदर चला गया। नैना को आज अपने ही कॉलेज में आकर बहुत अजीब सा लग रहा था, मानो सबकी नजरें उसी पर हों। रजत और नैना दोनों क्लास में चले गए। क्लास खत्म होने के बाद रजत और नैना बाहर आ गए। नैना बहुत चुप थी, जो कि एक वक्त कभी नहीं रहा करती थी। एक पल को रजत को पहले वाले दिन याद आ गए, पर उसने उन यादों को झटक दिया।
नैना चलो ना कैंटीन चलते हैं, बहुत भूख लग रही है।
नैना ने हाँ में सिर हिलाया और चुपचाप रजत के साथ चली गई। कैंटीन में रीना अपनी फ्रेंड्स के साथ पहले से बैठी हुई थी। नैना को रजत के साथ आया देखकर उसे बहुत गुस्सा आया।
अभी सबक सिखाती हूँ इसे, मेरे भाई के साथ घूमेगी।
रीना अपनी फ्रेंड्स के साथ उठकर नैना और रजत के पास चली गई।
हाय नैना।
हाय।
कैसी हो पूछने का तो कोई मतलब ही नहीं बनता है, वो तो दिख ही रहा है।
रीना ने रजत पर तिरछी नजर डालते हुए कहा। रीना की बात का मतलब रजत और नैना दोनों अच्छे से समझ गए, पर कुछ नहीं बोले।
रीना, तुम्हें कुछ काम था?
क्यों, मैं अपनी भाभी से तभी बात कर सकती हूँ जब मुझे कुछ काम हो। हाँ, अगर तुम्हें डिस्टरबेंस हो रहा है मेरे यहाँ रहने से तो अलग बात है।
Enough Reena, don't start again. College में किसी भी तरह का तमाशा मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा, समझी तुम?
मैं क्या तमाशा बनाऊंगी, उसके लिए तो तुम दोनों खुद ही काफी हो। वैसे नैना, तुम्हारा प्रखर भाई के लिए सारा दुख खत्म हो गया क्या, जो आज ऐसे कपड़े पहनकर कॉलेज आई हो? एनीवेज, अच्छी लग रही हो, एंजॉय।
ये कहकर रीना अपनी फ्रेंड्स के साथ वहां से हंसते हुए चली गई। नैना को रीना की बातें बहुत बुरी लगी और उसकी आंखों में आंसू आ गए। ये देखकर रजत को बहुत बुरा लगा।
तुम्हें रीना की बातों को मन से लगाने की जरूरत नहीं है नैना, ये ऐसी ही है।
कब तक मैं ये लोग ऐसे ही हैं, ये ऐसा ही है, सोच सोच कर अपनी जिंदगी काटूंगी रजत। रजत के पास उसकी बात का कोई जवाब नहीं था। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए और नैना अब कॉलेज में थोड़ा थोड़ा सेट होने लगी थी। एक शाम मौसम बहुत खराब हो रहा था और एक्स्ट्रा क्लास की वजह से नैना और रजत को कॉलेज में रुकना पड़ गया था। कॉलेज से बाहर आकर नैना टैक्सी देखने लगी।
नैना, मौसम खराब हो रहा है, ऐसे में टैक्सी मिलना बहुत मुश्किल होगा। चलो मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर देता हूँ।
नहीं रजत, इसकी जरूरत नहीं है, मैं टैक्सी का वेट कर रही हूँ, मिल जाएगी और मैं घर चली जाऊंगी, तुम जाओ।
मैं तुम्हें यहाँ ऐसे अकेले छोड़कर नहीं जाऊंगा नैना।
अकेले कहाँ हूँ, क्लास के और स्टूडेंट्स भी तो निकल रहे हैं ना।
अच्छा, तो जब तक तुम्हें टैक्सी नहीं मिल जाती तब तक मैं यहीं रहूंगा, ठीक है?
नैना ने हाँ में सिर हिलाया और दोनों टैक्सी का वेट करने लगे। आधा घंटा गुजर गया पर नैना को कोई टैक्सी नहीं मिली और बारिश होने के भी पूरे चांसेस लग रहे थे।
नैना, जिद मत करो, देखो मौसम कितना खराब हो रहा है और शाम भी ढल रही है, घर पर सब परेशान हो रहे होंगे। चलो मेरे साथ चलो।
नैना को रजत की बात माननी पड़ी और वो कार में आकर बैठ गई। रजत नैना को लेकर निकल गया। रास्ते में बारिश होने लगी जिसकी वजह से उन्हें जगह जगह जाम मिलने लगा। तभी रजत के पास अनुज का फोन आया। रजत ने उन्हें जाम के बारे में बताया और ये भी कि वो नैना को घर छोड़ने जा रहा है।
रजत, मौसम बहुत खराब हो रहा है, बेहतर होगा कि तुम नैना को लेकर सीधा घर आ जाओ। नैना के घर पर मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। इस मौसम में ज्यादा देर घर से बाहर रहना ठीक नहीं है। ओके।
रजत ने नैना को बात बताई और उसे लेकर अपने घर आ गया। अनुज ने नैना को अपने कमरे में जाने के लिए कहा और वो चली गई। नैना को अपने घर पर देखकर रीना को बहुत गुस्सा आया, पर नीता ने एक शब्द नहीं बोला।
माँ, आपने नैना को घर के अंदर कैसे आने दिया? कुछ कहा क्यों नहीं?
बहुत कह लिया मैंने ऐसे ही। अब सही मौके और सही जगह पर ऐसा वार करूंगी कि नैना नाम की मुसीबत हमेशा के लिए हमारी जिंदगी से निकल जाएगी। आखिर क्या चल रहा है नीता के शैतानी दिमाग में? क्या उसकी अगली चाल नैना की पूरी जिंदगी बदल देगी? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए Jo khayi Thi Kasam Wo Nibhayi Nai कहानी का अगला भाग, सिर्फ अपने चैनल Love City पर। Thanks for watching.
अगली सुबह नैना रेडी होकर हॉल में आई, जहां अनुज पहले से बैठे हुए थे।
अरे नैना बेटा उठ गई?
जी पापा, अब मैं चलती हूँ, घर पर माँ परेशान हो रही होंगी।
अरे नाश्ता कर लो फिर चली जाना, रजत छोड़ आएगा तुम्हें। चलो बैठो।
नैना अनुज की बात को मना नहीं कर पाई और रुक गई। कुछ देर में वहां नीता, रीना और रजत भी आ गए। नीता और रीना ने गुस्से से नैना की तरफ देखा और मुंह बनाकर नाश्ता करने बैठ गई।
रजत, नाश्ता करके नैना को उसके घर छोड़ आना। जी।
नीता और रीना उठकर जाने लगी।
तुम दोनों कहाँ जा रही हो?
बाजार, कुछ सामान लाना है। इससे ज्यादा कुछ भी कहे बिना नीता रीना को लेकर चली गई। कुछ ही देर में नैना और रजत भी घर से बाहर आ गए। रजत ने अपने पैंट की पॉकेट में हाथ रखकर कुछ टटोला।
मैं कार की चाबी लाना भूल गया हूँ। नैना तुम कार के पास पहुंचो, मैं अभी चाबी लेकर आता हूँ।
नैना ने हाँ में सिर हिलाया और घर के बाहर गेट के पास खड़ी कार के पास चली गई और रजत का इंतजार करने लगी। तभी उसके कानों में कार से थोड़ी ही दूर खड़ी नीता, रीना और मोहल्ले की कुछ औरतों की बातें पड़ी।
अरे नीता, कल रात को बारिश के मौसम में मैंने तुम्हारी बहू और छोटे बेटे को एक साथ आते देखा था, कहीं गए थे क्या वो? हाँ, मैंने भी अपनी बालकनी से देखा था। सब ठीक है ना?
हाँ शीला, सब ठीक ही है, और अगर नहीं भी है तो मैंने अपनी आंखें बंद कर ली हैं।
क्या हुआ नीता, तुम ऐसे क्यों बोल रही हो और इतनी उदास क्यों लग रही हो? आंटी, अम्मा क्या ही बताएंगी, अपने ही घर की तो बेइज्जती होती है। माँ ने भाभी को समझाने की कई बार कोशिश की, पर वो माने तब ना।
नैना को उन लोगों की बातें बहुत अजीब लग रही थी और उसे समझ भी नहीं आ रहा था कि वो क्या कहना चाह रही थी। तभी वहां रजत आ गया। नैना को उन लोगों की बातें सुनते देखकर वो भी उन लोगों की बातें सुनने लगा।
क्या हुआ नीता, साफ साफ बताओ।
प्रखर को गए अभी कुछ ही दिन हुए हैं और मेरी बहू ने कॉलेज जाना शुरू कर दिया। साथ ही मेरे छोटे बेटे के साथ उसकी दोस्ती भी बढ़ रही है। पहले वो लोग एक साथ पढ़ते थे, मानती हूँ, पर अब पहले जैसे हालात थोड़ी हैं कि जैसे चाहे वो घूम ले। थोड़ा तो मर्यादा में रहना चाहिए ना।
और क्या ही बताऊं आंटी, भाभी ने तो अब पहले जैसे कपड़े पहनना भी शुरू कर दिया है। मतलब मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इस बात से, मैं आज के ज़माने की लड़की हूँ, पर इतनी जल्दी ऐसे रहने लगना और रजत भाई के साथ घूमना, हम दुनिया का मुंह तो नहीं बंद कर सकते ना। सही बात है।
पहले तुम अपना मुंह तो बंद कर लो रीना, दुनिया की बात तो बात की है।
उन लोगों की घटिया बातें सुनकर आज रजत खुद को कंट्रोल नहीं कर पाया और वहां आ गया। हम लोगों ने तो वैसे भी अपना मुंह बंद ही कर लिया है बेटा, पर तुम और किस किस का मुंह बंद कराओगे? अब भी समय है, समझ जाओ। देखो, मैं जानती हूँ शादी से पहले तुम और नैना दोस्त या शायद दोस्त से कुछ ज्यादा थे, पर अब दोबारा से वो सब शोभा नहीं देता है।
आप लोग ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं मम्मी जी? मैंने ऐसा क्या कर दिया है? हम तुम्हें दोष नहीं दे रहे हैं बेटा। एक औरत होने के नाते मैं तुम्हारी इच्छाएं समझती हूँ। इतनी कम उम्र में विधवा होने की वजह से तुम्हारे बहुत से ख्वाब अधूरे रह गए हैं, पर तुम बस कुछ दिन रह जाओ, हम खुद तुम्हारे लिए एक अच्छा सा लड़का देखकर शादी करवा देंगे। इस तरह से अपने देवर के साथ यूं घूमना तुम्हें शोभा नहीं देता। ये आप किस तरह की बातें कर रही हैं मम्मी जी? मैंने ऐसा क्या कर दिया जो आप मुझ पर ऐसे इल्जाम लगा रही हैं? मानती हूँ मेरी शादी प्रखर से हालातों के कारण हुई, पर जिस दिन मैंने उनके नाम का सिंदूर अपनी मांग में लगाया, उस दिन के बाद से मैंने उनके सिवा किसी के बारे में ना तो सोचा और ना ही चाहा।
तुम्हें इतनी सफाई देने की जरूरत नहीं है नैना, तुम्हारी सास सही कह रही है। कुछ दिन ठहर जाओ, फिर चाहे जैसे जीना। बल्कि मैंने खुद तुम्हारे लिए एक रिश्ता देख रखा है। मेरा छोटा भाई है, कुछ साल पहले उसकी पत्नी का देहांत हो गया था। उसके दो छोटे छोटे बच्चे हैं, पर घर में किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है। रानी बना के रखेगा तुम्हें।
नैना को उन लोगों की बातें तीर की तरह चुभ रही थी। हमदर्दी के नाम पर जिस तरह से वो लोग उसके चरित्र को मैला कर रहे थे, वो किसी मौत से कम नहीं था। रजत भी ये सब देख रहा था। नैना से अब और बर्दाश्त नहीं हुआ और वो रोते हुए वहां से जाने लगी। नैना को ऐसे जाते देखकर नीता के चेहरे पर एक जहरीली मुस्कान आ गई। नैना अपना नाम सुनकर नैना रुक गई और उनकी तरफ देखने लगी। बेटा, तुमसे एक विनती है, तुम प्लीज अब इस घर में मत आना। मैं नहीं चाहती कि कोई भी तुम पर सवाल उठाए। आखिर हो तो तुम मेरी बेटी जैसी ही ना। रही बात शीला के बताए रिश्ते की, तो उसे लेकर मैं शीला के साथ खुद तुम्हारे घर आऊंगी। तभी किसी ने पीछे से गुस्से में चिल्लाया, नीता ने हड़बड़ा कर पलट कर देखा तो सामने अनुज खड़े थे।
नीता! तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई नैना से इस तरह की बात कहने की?
अरे ऐसा क्या कह दिया मैंने जो आप इतना बरस रहे हो मुझ पर? नैना की भलाई सोचकर ही कहा था।
तुम्हें देखकर लगता ही नहीं है कि तुमने अपना जवान बेटा खोया है। इतनी बड़ी बात होने के बाद भी तुम्हारी मूर्खता में कोई कमी नहीं आई। इतना ही नहीं, अपनी इस बेटी को भी तुम बहुत अच्छी शिक्षा दे रही हो।
अनुज ने रीना की तरफ गुस्से में देखकर कहा और उसने अपनी नजरें झुका ली। नैना दोबारा से जाने लगी, तभी किसी ने उसका हाथ पकड़ लिया। नैना ने देखा तो वो रजत था।
रजत, ये तुम क्या कर रहे हो?
रजत बिना जवाब दिए नैना का हाथ पकड़कर घर के अंदर ले जाने लगा। ये क्या कर रहे हो रजत? घर के अंदर क्यों ले जा रहे हो इसे तुम?
रजत, ये क्या कर रहे हो? छोड़ो मेरा हाथ।
पर रजत ने किसी की बात नहीं सुनी और नैना को लेकर घर के मंदिर के सामने आ गया। उसके पीछे पीछे बाकी सब भी वहां आ गए और उन दोनों को देखने लगे। रजत ने माता रानी के पास रखा सिंदूर उठाया और नैना की मांग भर दी। रजत की इस हरकत ने सबको हैरान कर दिया और नैना बस भौचक्की सी खड़ी उसे देखती रह गई।
रजत!
किसी और के और कोई सवाल है? मेरा ऐसा कुछ करने का कोई इरादा नहीं था, पर आज आप लोगों की बातों और सोच ने मेरी आंखें खोल दी हैं। मैं समझ गया हूं कि आप लोग किसी का दुख ना तो कभी महसूस कर सकते हैं और ना ही एक दुखी औरत को जलील करने से कभी चूक सकते हैं। पर अब से नैना अकेली नहीं है, बल्कि मैं उसके साथ खड़ा हूं। अगर हिम्मत है तो अब उसकी तौहीन करके दिखाइए।
रजत का ऐसा रूप देखकर मोहल्ले की औरतें चुप हो गईं और वहां से चली गईं।
ये क्या किया तुमने?
बस एकदम चुप। बहुत बर्दाश्त कर ली मैंने तुम्हारी बदतमीजियां। अगर तुम ये नहीं चाहती कि मैं यहां सबके सामने तुम्हें जलील करूं तो अपना मुंह बंद रखो, और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम्हें अभी इसी वक्त ये घर छोड़कर जाना होगा।
बस कीजिए आप लोग, आप लोगों ने मुझे समझ क्या रखा है? जिसका जो मन होता है कहकर चला जाता है, जो मन करता है बिना मुझसे पूछे मेरे लिए फैसला ले लेता है। शायद आप लोग भूल रहे हैं कि मैं भी एक इंसान हूँ, जानवर नहीं। और रजत, किससे पूछकर तुमने ये हरकत करी? <laughs>
नैना, मैं
तुमने एक बार भी जानना चाहा कि मैं क्या चाहती हूँ? नहीं मानती मैं इस शादी को।
ये कहकर नैना अपनी मांग का सिंदूर पोंछने लगी। तभी अनुज ने उसका हाथ पकड़ लिया।
नहीं नैना, तुम ये नहीं कर सकती। मांग में सिंदूर लगने से अगर रिश्ता जुड़ नहीं सकता तो उसे पोंछने से वो मिटेगा भी नहीं। तुम्हें इसे मानना ही पड़ेगा। शायद यही भगवान की मर्जी थी।
भगवान की नहीं बल्कि आप सबकी।
अरे चुप करो तुम और खुशियां मनाओ, यही तो चाहती थी ना तुम।
बस एक और शब्द नहीं, वरना मैं ये भूल जाऊंगा कि तुम मेरी छोटी बहन हो। मैं भी नैना के परिवार वालों को इस सब के बारे में इन्फॉर्म करता हूं।
ये कहकर अनुज ने सुभाष को फोन करके सारी बात बता दी, जिसे सुनकर सुभाष, रेखा और प्रियल कुछ ही देर में वहां पहुंच गए।
भाई साहब, माफी चाहता हूँ, सब कुछ जिन हालातों में हुआ हम सबके लिए भी उतना ही शॉकिंग था। नहीं भाई साहब, आप माफी मत मांगिए, मैं समझता हूँ।
रजत बेटा, आज जो तुमने मेरी बेटी के लिए किया है मैं उसका एहसान कभी नहीं उतार पाऊंगी। बस तुमसे एक ही गुजारिश है कि अब उस पर कोई दुख मत आने देना। अब कोई दुख क्यों आएगा? जो चाहते थे वो मिल तो गया।
आप चिंता मत कीजिए आंटी, मेरे रहते कोई भी नैना के साथ बदसलूकी नहीं कर सकता।
रजत ने नीता और रीना को घूर कर देखा। कुछ ही देर में सुभाष, प्रियल और रेखा नैना से मिलकर अपने घर वापस लौट आए। अनुज ने रजत और नैना को उनके कमरे में भेज दिया। नैना चुपचाप परेशान सी खड़ी थी। तभी रजत उसके पास आया।
नैना, मैं।
क्यों किया तुमने ऐसा रजत? लोगों ने मुझ पर कम तोहमतें लगाई थी क्या अब तक, जो आज तुमने हर उस तोहमत पर स्टैंप लगा दिया मेरी मांग भरकर?
नैना, उस वक्त मुझे जो सही लगा मैंने कर दिया। कोई तुम्हें जलील करे तो ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता।
ये कहकर रजत ने अपनी नजरें घुमा ली।
रजत, तुम्हारी बातों से ये साफ पता चल रहा है कि वो रिश्ता आज भी तुम्हारे मन में जिंदा है जो कभी हुआ करता था। पर मैं तुमसे एक बात साफ साफ कह देना चाहती हूँ कि मैं वो नहीं हूँ जिससे तुम्हारा रिश्ता हुआ करता था। मैं इस रिश्ते को नहीं अपना पाऊंगी रजत।
मैंने कोई तुमसे उम्मीद भी नहीं लगाई है नैना, और ना ही रिश्ता अपनी किसी चाहत के लिए जोड़ा है। तुम खुश रहो, आबाद रहो, बस मेरे लिए इतना ही काफी है।
ये कहकर रजत वहां से चला गया और नैना उसे देखती रह गई। उस दिन से रजत नैना का बहुत ध्यान रखने लगा। उसकी पढ़ाई और कोई भी जरूरत हो वो नैना के बिना कहे समझ जाया करता था। उसके रहते नीता या रीना में से किसी की भी नैना से कोई भी बदतमीजी करने की हिम्मत नहीं पड़ती थी। देखते ही देखते तीन महीने बीत गए। एक दिन रजत जब घर आया तो नैना बेड पर लेटी हुई थी। देखने से उसकी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही थी।
क्या हुआ नैना, तुम ठीक तो हो ना?
ठीक हूँ। रजत ने नैना के माथे पर हाथ रखा जो तप रहा था।
अरे तुम्हें तो बहुत तेज बुखार है, रुको मैं भी आता हूँ।
ये कहकर रजत तेज कदमों से कमरे से बाहर गया और कुछ ही देर में बर्फ का पानी और पट्टी लेकर आ गया और नैना के सर पर रखने लगा। रजत को अपनी इतनी केयर करती देखकर नैना की आंखें भर आईं और उसने तुरंत अपने आंसू पोंछ लिए। रजत उसके माथे पर बर्फ की पट्टियां रखने लगा। तुमसे मिलके ऐसा लगा, तुमसे मिलके अरमा हुए पूरे दिल के। ऐ मेरी जाने वफा, तेरी मेरी मेरी तेरी एक जान है, साथ तेरे रहेंगे सदा, तुमसे न होंगे जुदा। तुमसे मिलके ऐसा लगा, तुमसे मिलके अरमा हुए पूरे दिल के। ऐ मेरे जाने वफा, मेरे सनम तेरी कसम, छोड़ेंगे अब ना ये हाथ, ये जिंदगी ला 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 गुजरेगी अब, हमदम तुम्हारे ही साथ, अपना ये वादा रहा, तुमसे न होंगे जुदा। तुमसे मिलके ऐसा लगा, तुमसे मिलके अरमा हुए पूरे दिल के।
ऐ मेरे जाने वफा। रजत सारी रात नैना के सर पर पट्टी रखता रहा। इसी में कब उसकी आंख लग गई उसे खुद पता नहीं चला। अगली सुबह जब नैना की आंख खुली तब रजत बेड पर टेक लगाए उसके बगल में बैठे बैठे सो रहा था। नैना बस उसे देखे जा रही थी। अब उसका बुखार भी उतर चुका था। रजत को अपनी इतनी परवाह करते देखकर नैना की आंखें भर आईं। तभी रजत की आंख खुली और वो झट से उठकर खड़ा हो गया।
सॉरी, वो पट्टी रखते रखते कब आंख लग गई पता ही नहीं चला। अभी तुम्हारी तबीयत कैसी है?
ठीक हूँ, थैंक यू. रजत हल्का सा मुस्कुराया और सीधा वॉशरूम में चला गया। नैना के चेहरे पर भी एक मुस्कुराहट आ गई। आज न जाने कितने दिनों बाद उसके होंठ दिल से मुस्कुराए थे। कुछ सोचकर वो उठी और रजत के लिए कबर्ड से कपड़े निकालकर उसने बेड पर रख दिए और नीचे चली गई। रजत जब नहाकर रूम में आया और उसने कपड़े बेड पर निकले देखे तो उसे बहुत हैरानी हुई। उसने बिना कुछ कहे वही कपड़े पहन लिए और नीचे आ गया, जहां नैना ने आज रजत की पसंद का नाश्ता बनाकर रखा था। ये देखकर रजत को बहुत अच्छा लगा और वो नाश्ता करके कॉलेज चला गया। नैना आज कॉलेज नहीं गई थी, इसलिए अपने कमरे में चली गई। उस रात के बाद कुछ तो था जो पहले जैसा नहीं था। नैना जो कि रजत के साथ अपने रिश्ते को मानना तक नहीं चाहती थी, वो उस दिन से रजत के बारे में सोच रही थी। शायद बीते वक्त का वो प्यार जो नैना ने बुरी तरह से अपने मन के एक कोने में दफना दिया था, वो वापस उस पर हावी होने लगा था। ये मुझे क्या हो रहा है? मैं रजत के बारे में कैसे सोच सकती हूँ? नहीं, ये गलत है। ये कहकर नैना ने अपने ख्यालों को झटक दिया। वक्त के साथ रजत और नैना मन ही मन एक दूसरे के करीब आने लगे, पर कोई भी एक दूसरे से कह नहीं पा रहा था। एक दिन
आज मैं नैना से अपने मन की बात कह दूंगा कि मैं उससे बहुत प्यार करता हूं।
रजत अपने कमरे में गया। नैना उस वक्त बेड ठीक कर रही थी।
नैना,
नैना उसकी तरफ मुड़ी।
मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूं।
कहो।
कभी सोचा नहीं था कि ये बात मैं तुमसे कभी इस तरह से कहूंगा। मैं नहीं जानता कि तुम्हारा क्या जवाब होगा, पर मैं ये बात और नहीं छुपा सकता। मैं मैं तुमसे प्यार करता हूं नैना। I love you.
नैना ने रजत की बात का कोई जवाब नहीं दिया। ये देखकर रजत मायूस होकर वहां से जाने लगा। तभी नैना बोली, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ Rajat, I love you too. ये देखकर रजत चौंक गया और फिर उसने मुस्कुराते हुए अपनी बाहें फैला दी और नैना उसमें समा गई। आज सही मायने में उन दोनों की शादीशुदा जिंदगी की शुरुआत हुई थी। कुछ दिन और बीत गए और रजत और नैना खुशी खुशी अपनी जिंदगी बिताने लगे। तभी एक दिन अचानक से नैना को चक्कर आने लगे। नैना की ऐसी हालत देखकर रजत ने तुरंत डॉक्टर को फोन करके बुलाया, जिन्होंने नैना को चेक करके कहा,
Congratulations, she is pregnant.
इस खबर से घर में खुशियों की लहर दौड़ गई। सभी बहुत खुश थे, सिवाय नीता और रीना के, पर वो दोनों अपनी पोल खुलने के डर से कुछ कर नहीं पा रही थी। देखते ही देखते सात महीने बीत गए और आज नैना की गोद भराई थी तो घर में सुबह से ही तैयारियां चल रही थी। नैना अपने कमरे में तैयार हो रही थी। उसने येलो कलर का लहंगा पहना हुआ था। तभी रजत ने पीछे से आकर उसे हक कर लिया।
बहुत सुंदर लग रही हो,
तुम्हारे प्यार का निखार है।
फिर तो हमेशा रहेगा ये निखार।
ये कहकर रजत ने नैना के गाल पर किस कर लिया। तभी वहां प्रियल आ गई और उन दोनों को ऐसे साथ देखकर बोली, <laughs> अभी रोमांस खत्म हो गया हो तो नीचे चल सकते हैं। रजत झट से नैना से अलग हो गया और प्रियल हंसते हुए उन दोनों के पास आ गई। चलें? नैना ने मुस्कुराते हुए हाँ में सिर हिलाया और प्रियल के साथ नीचे आ गई। नैना को एक सजे धजे मंडप के नीचे स्टूल पर बैठाया गया और उसकी गोद भराई की रस्म शुरू हो गई। नीता ने बहुत बेमन से उसे टीका किया और गोद भरी। एक एक करके औरतें आती गईं और उसकी गोद भरती गईं। तभी घर का दरवाजा खुला और कोई अंदर आया। उस इंसान को देखकर सबके होश उड़ गए। किसी को भी समझ नहीं आ रहा था कि कैसे रिएक्ट करें, क्योंकि उनके सामने कोई और नहीं बल्कि प्रखर खड़ा था। जब जिसे अपनाना चाहा, किस्मत ने तब उसे नैना से दूर कर दिया। जब अपना प्यार भुलाकर प्रखर के साथ जिंदगी बिताने के लिए नैना तैयार हो गई, तब प्रखर उसे छोड़कर चला गया। नसीब ने दोबारा से बिछड़े हुए प्रेमियों को एक साथ लाया। तभी फिर से बीता हुआ कल नैना के सामने आकर खड़ा हो गया। आखिर क्या लिखा है नैना की किस्मत में? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए जो खाई थी कसम वो निभाई नहीं कहानी का अगला भाग, सिर्फ अपने चैनल Love City पर। Thanks for watching. सब बस अपने सामने खड़े प्रखर को देखे जा रहे थे। प्रखर की आंखों में भी इतने वक्त बाद अपने परिवार को देखकर खुशी के आंसू थे। नीता भागकर प्रखर के पास गई और उसे गले लगाते हुए बोली,
तुम जिंदा हो बेटा, मैं बता नहीं सकती तुम्हें अपने सामने देखकर मैं कितनी खुश हूँ। मेरा बेटा वापस आ गया।
अनुज और रजत प्रखर के पास आए और उसे गले लगा लिया।
मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा है कि तुम मेरे सामने हो। कहाँ थे तुम इतने दिनों से प्रखर? एक्सीडेंट के बाद मैं बेहोशी की हालत में बहते हुए नदी के दूसरे किनारे पर पहुंच गया था। तभी वहां के कुछ लोगों ने मुझे उठाया और मेरा इलाज कराया। मेरी हालत बहुत खराब थी, पर उन लोगों ने दिन रात मेरा ध्यान रखकर मेरी थमती सांसों को जीवन दान दे दिया। धीरे धीरे मैंने रिकवर किया और आज आज आपके सामने खड़ा हूँ।
सभी प्रखर को देखकर बहुत खुश थे। तभी प्रखर की नजर नैना पर पड़ी और वो मुस्कुराते हुए उसके पास गया और उसे गले लगा लिया।
I am sorry, उस दिन तुम्हारे बुलाने पर मैं आ जा पाया हूँ, पर मैं वादा करता हूँ कि अब तुम्हें छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा।
प्रखर की बात सुनकर नैना को समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे, क्या करे। रजत भी बस चुपचाप खड़ा था। प्रखर ने चारों तरफ सजा हुआ घर देखा।
मैंने तो अपने लौटने की खबर किसी को नहीं दी थी, तो फिर आज घर में किस बात का जश्न मनाया जा रहा है?
ये सुनकर नीता के चेहरे पर एक कुटिल मुस्कान आ गई और इससे पहले कि कोई कुछ बोलता वो बोल पड़ी, बेटा यहाँ गोद भराई की रस्म चल रही है।
गोद भराई?
हाँ, आज नैना की गोद भराई है। प्रखर को कुछ समझ नहीं आया और उसने नैना की तरफ देखा जो परेशान सी आंखों में आंसू लिए खड़ी थी। नैना रजत के बच्चे की माँ बनने वाली है। ये सुनते ही प्रखर पर जैसे आसमान टूट गया।
र- रजत के बच्चे की माँ?
हाँ, जब तुम्हारे बारे में कुछ पता नहीं चला तब नैना ने रजत से शादी कर ली और आज उसकी गोद भराई है। प्रखर ने नैना और रजत की तरफ देखा। उसकी आंखों में आंसू और अपने साथ हुए धोखे के भाव थे। वो बिना कुछ कहे वहां से जाने लगा।
कहाँ जा रहे हो भाई? इस घर से दूर। अगर मुझे पता होता कि मेरी यहाँ किसी को कोई जरूरत नहीं है तो मैं यहाँ कभी नहीं आता। मुबारक हो तुम्हें, तुम्हारी जिंदगी और खुशियाँ।
बेटा, तुम क्यों इस घर से जाओगे, बल्कि नैना को तुम्हारे पास वापस आना होगा। पहले पति के जिंदा रहते उसकी तो दूसरी शादी ही मान्य नहीं है। नैना, अब जब प्रखर वापस आ गया है तो तुम्हारी और रजत की शादी मान्य नहीं है, इसलिए आज से तुम रजत की पत्नी बनकर नहीं बल्कि प्रखर की पत्नी बनकर रहोगी। नैना ये सुनकर शॉक्ड रह गई। उसकी आंखों से लगातार आंसू बह रहे थे और मन में ख्याल आ रहा था, आखिर क्या है मेरी पहचान? मैं इंसान हूँ या जानवर कि जब चाहो तब एक खूंटे से छुड़ाकर दूसरे में बांध दो। रीना, जाओ अपने प्रखर भैया और नैना भाभी का कमरा तैयार करो, आज से नैना वहीं रहेगी। नीता ये बोल ही रही थी कि तभी एक झन्नाटेदार थप्पड़ उसके गाल पर आकर पड़ा, जिससे वो खुद सन्न रह गई। ये थप्पड़ उसे अनुज ने मारा था।
इतनी घटिया बात मुंह से निकालते हुए तुम्हें जरा भी शर्म नहीं आती, वो भी अपने ही घर की बहू के लिए। सब कुछ जानते हुए भी तुम चीजों को सुधारने की बजाय बिगाड़ना चाहती हो। प्रखर बेटा, इस औरत ने तुम्हें यह तो बताया कि नैना और रजत ने शादी कर ली है, पर किन हालातों में करी ये नहीं बताया।
ये कहकर अनुज ने नैना के साथ उन दिनों में जो कुछ भी हुआ वो सब प्रखर को बता दिया, जिसे सुनकर वो शॉक्ड रह गया और नीता की तरफ देखने लगा। इसमें मेरा क्या कसूर था? अगर दुनिया नैना पर उंगली उठा रही है तो इसमें मैं क्या कर सकती हूँ?
आप सभी हमारी खुशी में शामिल होने के लिए यहाँ आए, उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। पर अभी के हालातों को देखकर मेरी आपसे विनती है कि आप लोग यहाँ से चले जाइए।
अनुज की बात सुनकर सारे मेहमान वहां से चले गए और अब सिर्फ नैना और रजत का परिवार ही वहां था।
मैं कुछ दिनों के लिए अकेला रहना चाहता हूँ।
ये कहकर प्रखर अपने कमरे में चला गया। रजत ने नैना को कंधे से पकड़ा और हिम्मत दी। ये देखकर नीता बोली, प्रखर को बहुत गहरा सदमा लगा है, तो उसके सामने तुम लोग अपना ये प्रेम प्रदर्शन मत करना, वरना उसे बहुत बुरा लगे। ये कहकर नीता वहां से चली गई। रीना भी उसके पीछे पीछे चली गई।
रजत बेटा, नैना को कमरे में ले जाओ, इस वक्त उसके लिए ऐसा टेंशन का माहौल ठीक नहीं है।
रजत ने हाँ में सिर हिलाया और नैना को लेकर वहां से चला गया।
आखिर ये सब क्या हो रहा है और मेरी बेटी की इस सब में क्या गलती है जो उसे ये सब भुगतना पड़ रहा है।
बहन जी, आप परेशान मत होइए, ये हमारे तीनों बच्चों के लिए बहुत मुश्किल की घड़ी है। इस वक्त हम कमजोर नहीं पड़ सकते, हमें उनकी हिम्मत बनना होगा।
अनुज ने रेखा को समझाया और फिर सुभाष, रेखा और प्रियल वहां से चले गए। वहीं प्रखर कमरे में अपने ख्यालों में खोया हुआ था। तभी वहां नीता आ गई। क्या सोच रहे हो बेटा?
कुछ नहीं।
मैं जानती हूँ इस वक्त तुम्हें खुद के साथ धोखा हुआ सा महसूस हो रहा है, पर शायद भगवान की भी यही मर्जी थी, वरना एक बार रिश्ता खत्म होने के बाद भी रजत और नैना का रिश्ता दोबारा कैसे जुड़ गया। प्रखर को नीता की बात समझ नहीं आई।
एक बार खत्म होने के बाद?
अ, तुम्हें नहीं पता? अ, नहीं नहीं, कुछ नहीं।
बताइए माँ, आपने ऐसा क्यों कहा?
वो तुम्हारी और नैना की शादी से पहले रजत और नैना एक दूसरे को पसंद करते थे। मुझे लगा था कि नैना ने शायद तुम्हें ये बात बता दी होगी। अगर मुझे पता होता कि तुम्हें इस बारे में कुछ नहीं पता है तो मैं तुम्हें ये बात कभी नहीं बताती। नीता ने दुखी और परेशान होने का नाटक करते हुए कहा। प्रखर ये बात जानकर शॉक्ड रह गया। नीता वहां से चली गई। दूसरी तरफ नैना रजत के कंधे पर सर रखकर बैठी थी। मुझे बहुत डर लग रहा है रजत, न जाने अब क्या होगा। मैं तुम्हें बहुत चाहती हूँ।
नैना, तुम परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। प्रखर भाई जरूर हालातों को समझेंगे और हमारी मजबूरी भी।
रजत और नैना आपस में बात कर ही रहे थे कि तभी दरवाजे पर खड़ा प्रखर बोला।
समझूंगा नहीं, समझ गया।
प्रखर की आवाज सुनकर रजत और नैना प्रखर की तरफ देखने लगे और प्रखर उनके कमरे में आ गया। प्रखर, ये सब जिन हालातों में हुआ वो मैं।
कोई सफाई देने की जरूरत नहीं है नैना, मैं समझता हूँ कोई ना कोई बड़ी वजह होगी तभी तुम लोगों ने ऐसा किया। मैं बस तुम दोनों से इतना कहने आया हूँ कि मुझे तुम दोनों से कोई शिकायत नहीं है। तुम दोनों अपनी जिंदगी खुशी से जियो। और नैना, इस हालत में तुम्हें किसी भी तरह की कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इससे तुम्हारे होने वाले बच्चे की सेहत पर असर पड़ सकता है।
प्रखर के मुंह से ये सारी बातें सुनकर रजत और नैना ने चैन की सांस ली और उनके चेहरे पर मुस्कान आ गई। प्रखर भी वहां से चला गया। उसने बाकी घर वालों को भी अपना फैसला बता दिया, जिसे सुनकर नीता और रीना दोनों शॉक्ड रह गईं।
माँ, ये प्रखर भाई ने तो नैना और रजत भाई के रिश्ते को मंजूरी दे दी। हमने तो सोचा था वो इन दोनों का पास जानकर कोई कड़ा कदम उठाएंगे।
मुझे भी इस बात की हैरानी है रीना कि प्रखर इतनी आसानी से सब कुछ कैसे एक्सेप्ट कर सकता है। वो दोनों आपस में बातें कर ही रही थी कि तभी उन्हें प्रखर अपने कमरे में जाता दिखा। मुझे तुम पर गर्व है बेटा, सच में तुम्हारा दिल बहुत बड़ा है, वरना अपनी पत्नी और अपने भाई को एक साथ देख पाना हर इंसान के बस की बात नहीं है। प्रखर ने नीता की बात का कोई जवाब नहीं दिया और वहां से चला गया। देखते देखते दो महीने बीत गए और नैना की डिलीवरी का दिन आ गया। सब लोग ऑपरेशन थिएटर के बाहर थे और अंदर नैना का ऑपरेशन चल रहा था। रजत बहुत बेचैन हो रहा था। उसे ऐसे परेशान होता देखकर अनुज उसके पास आए।
इतनी बड़ी टेंशन मत लो बेटा, सब अच्छा होगा।
तभी ऑपरेशन थिएटर की लाइट बंद हो गई और नर्स एक बच्चे को लेकर बाहर आई।
मुबारक हो, बेटा हुआ है।
रजत और अनुज की खुशी का ठिकाना नहीं रहा और दोनों एक दूसरे के गले लग गए। आज पहली बार इस खबर से नीता के चेहरे पर भी एक हल्की सी मुस्कान आ गई। प्रखर भी दूर खड़ा मुस्कुरा रहा था।
नर्स, नैना कैसी है?
माँ और बच्चा दोनों ठीक हैं, हम कुछ ही देर में उन्हें वार्ड में शिफ्ट कर देंगे।
थोड़ी देर में नैना को वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया और नर्स बच्चे को साफ सफाई करने के लिए उसे अपने साथ लेकर चली गई। अनुज ने नैना के घर पर भी इन्फॉर्म कर दिया था, जिस वजह से वो लोग भी हॉस्पिटल आ गए थे। नैना को होश आ चुका था। हर तरफ खुशी का माहौल था। तभी बाहर से अफरा तफरी मचने लगी और नर्स भागते हुए वार्ड के अंदर आई। उसे ऐसे घबराया देखकर रजत उसके पास गया।
क्या हुआ नर्स, आप इतनी घबराई हुई क्यों हैं?
वो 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 जो आपके परिवार के साथ आए थे, शायद आपके भाई, वो आपका बच्चा जबरदस्ती मुझसे छीन कर भाग गए हैं।
नर्स की बात सुनकर सब सन्न रह गए। ये आप क्या कह रहे हैं नर्स? रजत? रजत बिना कोई जवाब दिए वार्ड से बाहर प्रखर को ढूंढने चला गया। उसके पीछे अनुज और सुभाष भी गए। तभी रजत का फोन बजा। फोन प्रखर का था।
हेलो भाई, कहाँ हैं आप और मेरे बच्चे को लेकर कहाँ गए हैं? सॉरी रजत, मुझे ये कहते हुए बहुत अफसोस हो रहा है कि अब तुम अपने बच्चे को कभी नहीं देख पाओगे, क्योंकि मैं उसे हमेशा के लिए तुम सबसे दूर लेकर जा रहा हूँ। ये आप क्या कह रहे हैं और क्यों? तुमने मुझसे मेरी पत्नी छीन ली और पूछ रहे हो कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ? मैं तुम्हें भी वही तकलीफ देना चाहता हूँ जिस तकलीफ से इतने दिनों से मैं गुजर रहा हूँ। जब कोई आपका होकर भी आपका ना हो और आपकी आंखों के सामने किसी और के साथ खुशी खुशी रह रहा हो तो कैसा महसूस होता है? तुम और नैना शादी से पहले एक दूसरे से प्यार करते थे ना, तो मुझे धोखे में क्यों रखा और मेरा एक्सीडेंट होते ही शादी कर ली, जैसे कि मैं कोई तुम दोनों के रास्ते का पत्थर हूँ। भाई ये सब आप क्या, आप इस वक्त होश में नहीं है, हम आराम से बैठकर इस बारे में बात करेंगे।
बात करने का वक्त बीत चुका है रजत, गुड बाय।
ये कहकर प्रखर ने फोन डिस्कनेक्ट कर दिया।
क्या हुआ रजत, क्या कहा प्रखर ने?
रजत ने उन्हें सारी बात बताई, जिसे सुनकर अनुज ने अपना सर पकड़ लिया।
मुझे नहीं पता था कि भैया के मन में ये सब चल रहा है। ये वक्त जज्बाती होने का नहीं है। प्रखर इस वक्त होश में नहीं है, वो कुछ भी कर सकता है। हमें पुलिस की मदद लेनी ही होगी।
अनुज ने पुलिस को फोन करके सारी बात बताई और प्रखर के बारे में इंफॉर्मेशन दी। पुलिस भी तुरंत प्रखर की खोजबीन में लग गई। नैना को जब इस बारे में पता चला तो वो किसी भी तरह से हॉस्पिटल में रुकने को तैयार नहीं हुई और साथ चलने की जिद करने लगी। थोड़ी देर में पुलिस ने रजत को इन्फॉर्म किया कि प्रखर मिल गया है। प्रखर उसी ब्रिज के पास था जहां उसका एक्सीडेंट हुआ था। ये सुनकर सब लोग तुरंत वहां के लिए निकल गए। वहां पहुंचकर उन्होंने देखा कि प्रखर को पुलिस पकड़े हुई है और एक लेडी कांस्टेबल रजत और नैना के बच्चे को पकड़े खड़ी थी। नैना ने लड़खड़ाते कदमों से भागकर अपने बच्चे को कांस्टेबल से लेकर उसे अपने गले से लगा लिया।
प्रखर, ऐसा क्यों किया तुमने? ये आप पूछ रहे हैं कि मैंने ऐसा क्यों किया? अरे आप सबने मेरे साथ क्या किया? पहले मैं जिससे प्यार करता था उससे मेरी शादी ना होकर किसी और से हो गई। जब मैंने अपने उस रिश्ते को दिल से अपना लिया तब मेरा एक्सीडेंट हो गया। पर मैं इतना बदकिस्मत हूँ कि इतना बड़ा एक्सीडेंट होने के बाद भी मुझे मौत नहीं आई, क्योंकि मुझे अपनी पत्नी को अपने ही छोटे भाई की पत्नी बने जो देखना था। अरे अगर माँ मुझे नहीं बताती तो मुझे तो रजत और नैना ने अपनी शादी से पहले के रिश्ते के बारे में भी बताना जरूरी नहीं समझा था। उस दिन मैंने डिसाइड किया कि सब कुछ मैं अकेला ही क्यों सहूं, तुम लोगों को भी अपने हिस्से की कुर्बानी देनी होगी। इसीलिए मैंने नैना के बच्चे के होने का इंतजार किया ताकि जब वो पैदा हो सके तब मैं उसे तुम लोगों से हमेशा हमेशा के लिए दूर कर दूं, जिससे मेरी तरह तुम लोग भी जीते जी मर जाओ।
ये बोलते बोलते प्रखर फूट फूट कर रोने लगा। हर किसी को उसका दर्द महसूस हो रहा था। तभी अनुज ने गुस्से से नीता की तरफ देखा, जो चुपचाप जो कुछ भी हो रहा था वो देख रही थी। अनुज उसका हाथ पकड़कर घसीटकर सबके बीच में ले आए।
तो इस बार की भी आग तुम्हारी ही लगाई हुई है।
मेरी बात तो।
कितनी बेशर्म और धूर्त औरत हो तुम, शर्म नहीं आती तुम्हें ये सब करते हुए, वो भी अपने ही बेटों के साथ और उस बहू के साथ जो तुम्हारे घर के चिराग को इस दुनिया में लाई है। आज तक मैं तुम्हारी हर करतूत को छुपाए रहा, पर अब नहीं। तुम्हारा मन इतना काला है कि उस तक कभी अच्छाई पहुंच ही नहीं सकती। एक सच्चाई और है जो आप लोगों को आज मैं बताना चाहता हूं। शादी के वक्त जो प्रियल का किडनैप हुआ था, जिसका इल्जाम नैना के ऊपर आया था, वो नैना ने नहीं बल्कि नीता ने करवाया था।
ये कहकर अनुज ने नीता की सारी सच्चाई सबको बता दी। नीता की सच्चाई जानकर वहां मौजूद सभी लोग हैरान और सन्न रह गए।
और आप लोग इस सब की वजह जानते हैं कि इसने ऐसा क्यों किया? इसकी वजह है इसका इसके कद से भी बड़ा ईगो। मेरा बेटा मेरी मर्जी के खिलाफ जाकर शादी किसी से कैसे कर सकता है?
वो अगर ऐसा करेगा तो फिर मैं साम दाम दंड भेद लगाकर ऐसा नहीं होने दूंगी। फिर उसके कारण चाहे फिर मेरा पूरा परिवार ही क्यों ना तबाह हो जाए। अरे देखो आज अपने इस परिवार को, जहां तुम्हारे दोनों बेटे एक दूसरे के दुश्मन बने खड़े हैं, जहां एक ही लड़की तुम्हारे दोनों बेटों की पत्नी बन गई है, जहां तुम्हारा एक बेटा अपने ही भाई के बच्चे को नुकसान पहुंचाने को तैयार है। क्या ये दोनों ऐसे थे? नहीं, तुम्हारी जालसाजियों ने इन्हें ऐसा बना दिया। अरे अगर तुमने अपनी चालें ना चली होती तो आज इस घर में खुशियां होती, पर नहीं, तुम्हें तो सत्ता चाहिए थी। कहीं मेरे दोनों बेटे अपनी बीवियों के होकर रह गए तो मेरी हुकूमत कैसे चल पाएगी, है ना?
नीता आंखों में आंसू लिए सर झुकाकर सब कुछ सुन रही थी। आज इतने दिनों से मन में भरा अनुज के अंदर का सारा गुबार निकल रहा था और बाकी सब सुन रहे थे।
इतना ही नहीं, देखो अपनी इस बेटी की तरफ, क्या बना रही हो तुम उसे? क्या शिक्षा है तुम्हारी? आज जो तुमने अपने घर में किया, कल को वो अपने ससुराल में जाकर करेगी। माँ, आप मेरे साथ ये सब कर सकती हैं, मैं सोच भी नहीं सकता था। आज सिर्फ आपकी वजह से हमारी जिंदगी इस मोड़ पर आकर खड़ी हो गई है। बेटा, नैना और रजत कॉलेज टाइम से एक दूसरे से प्यार करते थे, पर सिर्फ घर की इज्जत बचाने के लिए दोनों ने अपने प्यार की चुपचाप कुर्बानी दे दी और आज ये जलील औरत उन्हें ही बदनाम कर रही है। रजत, नैना, मुझे माफ कर दो, मैंने जो कुछ भी किया वो माफी के लायक तो नहीं है, पर भूल जाइए, मैं समझ सकता हूँ आपके मन की हालत।
रजत और नैना ने प्रखर को माफ कर दिया और अपना केस भी वापस ले लिया। तभी प्रखर की नजर वहीं खड़ी प्रियल पर पड़ी और वो उसके पास गया।
मेरे और मेरे परिवार की वजह से तुम्हें जो भी दुख पहुंचा, मैं तुमसे भी उसकी माफी मांगता हूँ प्रियल, मुझे माफ कर दो।
प्रियल ने ना में सिर हिलाया।
मुझे खुशी है कि इतनी मुश्किलों के बाद ही सही, पर कम से कम सबके बीच की गलतफहमियां तो दूर हो गई। अब हमें चलना चाहिए।
ये कहकर सब जाने लगे। नीता भी चलने लगी, तभी अनुज ने उसे रोक दिया।
तुम अब मेरे घर में वापस नहीं आ सकती।
मुझे माफ कर दीजिए, प्लीज मुझे घर से मत निकालिए। मैंने जो कुछ भी किया वो बहुत गलत था, पर अब मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। अपने इस परिवार और घर को छोड़कर मैं कहाँ जाऊंगी?
तुम्हारे जैसी औरतें कभी नहीं सुधरती, और तुम उम्र में कम हो और गलत संगत में रही हो, इसलिए तुम्हें आखिरी मौका दे रहा हूं। अगर तुमने खुद को नहीं सुधारा और अपनी मां के दिखाए नक्शे कदमों पर चलती रही तो तुम्हें भी इस घर से बाहर करने में मुझे जरा भी अफसोस नहीं होगा, समझी?
रीना ने अपनी नजरें झुका ली। ऐसा मत करिए पापा, माफ कर दीजिए माँ को, उन्हें अपने किए का पछतावा है, उन्हें उनके परिवार से दूर मत कीजिए प्लीज।
नहीं नैना, अब तुम इसकी साइड नहीं लोगी। इसे भी तो पता चले कि दुख होता क्या है और अपनों से दूर होना क्या होता है। अब कोई बहस नहीं, चलो।
अनुज ने नैना की कोई बात नहीं मानी और नीता को वहां से जाने को कह दिया। नीता रोते हुए वहां से चली गई। रजत ने नैना और अपने बच्चे को गले लगा लिया। वहीं दूर खड़ी प्रियल बार बार प्रखर की तरफ देख रही थी। उसकी आंखों में आंसू थे। मैं तुम्हारी तकलीफ समझती हूँ प्रखर, और उसे बांटना भी चाहती हूँ, पर अब मेरे पास वो अधिकार नहीं है। पर मेरा दिल आज भी तुम्हें चाहता है।
प्रियल की आंखों से आंसू छलक गए। किसी के प्यार को इतनी परेशानियां सहने के बाद मंजिल मिल गई, पर किसी की मोहब्बत आज भी अधूरी है। क्या पता आज नहीं तो कल उनकी मोहब्बत को भी मंजिल मिल जाए और जो कसम उन्होंने प्यार की खाई थी, जिन्हें वो हालातों के कारण निभा नहीं पाए, वो पूरी हो जाए। दुआ कीजिए। आपको हमारी कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। ऐसी ही और भी इंटरेस्टिंग kahaniyan देखने के लिए देखते रहिए आपका अपना channel love city. Thanks for watching.